अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, aneeza novel में आपका वेलकम है। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं नॉवल रोज़ अपलोड करती थी, अब अपलोड नहीं कर रही हूँ। तो मैंने रीज़न मैंने बताई भी थी कि नेटवर्क की वजह से भी इशू हो रहा है, बारिश आ रही है इस वजह से भी, और दूसरा ये भी है कि मुझे टाइम भी नहीं मिल रहा, और तीसरी ये भी एक वजह है कि आप लोगों का रिस्पॉन्स रिस्पॉन्स एकदम ना के बराबर है। अगर आप लोग रिस्पॉन्स अच्छा दोगे, आप लोग कहोगे कि हाँ हम लोग बहुत अच्छा है नॉवल, एक या दो तीन लोग कह रहे हैं बस और कोई भी नहीं कह रहा है, तो मुझे ना फिर ऐसा हो रहा है कि मैं फिर मैंने वैसे पहले भी कहा था कि आपके कमेंट्स के ऊपर मैं निर्भर रहता है सब कुछ, जैसे दारो मदार सब उसी के ऊपर रहता है कि आप कमेंट्स जैसे कि जल्द से करोगे, ज़्यादा से ज़्यादा रहेंगे तो मुझे भी एकदम ये रहेगा हाँ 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 मुझे पढ़ना है, मुझे पढ़ना है, आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है। जब यही ठंडे रिस्पॉन्स आप लोग दे रहे हो तो फिर मुझे भी एकदम मैं मुझे भी नींद सी आ रही है फिर अब पढ़ने में। एक तो ये नॉवल इतना लॉन्ग है, बहुत लॉन्ग नॉवल है ये, और सेकंड बात है कि ये gangster besd novel है तो उससे तो और नींद आ रही है मुझे। खैर, लेकिन आप लोगों के कमेंट्स की वजह से मैं मुझे हिम्मत मिलती है। मैंने इससे पहले भी कहा था कि आप लोगों की कमेंट से ही मुझे एकदम एनर्जी मिलती है कि हाँ अभी पढ़ना है पढ़ना है। तो आप लोगों की रिस्पॉन्स है ही नहीं, तो फिर मैं भी थोड़ा इधर उधर हो जा रहा है मेरा माइंड। बस आप लोग बस अपने अच्छे अच्छे राय दें और अपना बताएं मुझे कि नॉवल ये कैसा लग रहा है। नॉवल लॉन्ग है, बस मैं कंप्लीट कर लूँ, इतनी दुआ कीजिए कि जल्द से जल्द एंड कर दूँ तो फिर दूसरा नॉवल स्टार्ट करूँ, ठीक है। सो, जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ से चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर कीजिएगा और अच्छे अच्छे कमेंट्स प्लीज़ याद से कीजिएगा तो मुझे भी हिम्मत मिलती रहेगी। सो, करते हैं नॉवल स्टार्ट। नॉवल नेम है maram e kaizan by areej shah, episode 4। ए भाई, फजूल सा आदमी ना हो तो मेरा क्या दिमाग ख़राब है? मैं जो एक चीते के मुंह में जाकर हाथ मारूंगी, प्यार से बात करनी चाहिए। ऐसे कह रहा था जैसे खुद किसी चीज़ से डरता ही ना हो। पहले एक इंसान को बर्दाश्त करना मुश्किल हो रहा है और ऊपर से वो इस चीते को मेरे पीछे लगा रहा है। कैसे कह रहा था कि दो दफ़ा कमरे के बाहर से होकर गया है। खुदा का शुक्र है कि मैंने दरवाज़ा बंद किया हुआ था, वरना तो वो मुझे खा जाता और पेट भी ना भरता। इतना बड़ा बच्चा है, या अल्लाह, ये आपने इंसानों को कौन से कामों पर लगा दिया है? इतने ख़तरनाक जानवर को वो अपना बच्चा कहते हैं। तौबा तौबा अस्तग़फिरुल्लाह, मैं तो कभी उसके सामने भी ना जाऊँ, प्यार से बात करूँ। उसे देखते ही मेरा दिल धड़कना भूल गया था और वो उदास है। ऐसा जानवर उदास रहे तो ही बेहतर है। तौबा तौबा, या अल्लाह जी, प्लीज़ उसे मेरे सामने मत लाइएगा, वरना मेरी तो सांसें रुक जाएगी। ये गैंगस्टर जी घर वापस आए तो इनसे बात करती हूँ। मैं इनको साफ साफ कह दूंगी कि मुझे उस जानवर से बहुत डर लगता है। इसे कैद ही रखे इस पिंजरे के अंदर, उसे बाहर निकालने की ज़रूरत ही नहीं है। ओ अल्लाह जी, वो मेरी बात को समझे, वरना मैंने फौत हो जाना है। कसम से मैंने आपके पास आ जाना है अगर ये जानवर एक बार और मेरे सामने आया तो।
वो खुदा से दुआ मांगती हुई बेड पर रखे पैकेट को खोल कर देखने लगी थी। ये तो इतनी खूबसूरत है, अल्लाह जी, क्या ये मेरे लिए है? वो एक बेइंतहा हसीन साड़ी बाहर निकालते हुए उसे देख रही थी। उसे साड़ी तो बहुत देखी थी टीवी में, ड्रामों में, लेकिन पहनने का इत्तेफाक कभी ना हुआ था। वो शीशे के सामने रुक कर अपने सामने उसे लगा कर देख रही थी। लेकिन मैं ये पहनूंगी कैसे? गैंगस्टर जी के आने से पहले वो परेशानी से सोचने लगी थी। इतना मुश्किल नहीं है, मैं पहन सकती हूँ, इसमें कौन सा मुश्किल काम है, कपड़े ही तो हैं। वो खुशी खुशी कपड़े पहनने के लिए तैयार हो गई थी। एक तो इसे साड़ी पहनने का शौक़ बहुत था और दूसरा ये बेइंतहा खूबसूरत थी, जिसे वो अभी के अभी जेब तन कर लेना चाहती थी। ये सोचे बिना जो इसे ये साड़ी दे कर गया है वो किस मकसद से दे कर गया है। इसके जहन में एक लम्हे के लिए kaizan की कुर्बतों का ख्याल आया तो इसके गाल दहकने लगे थे। सारी दुनिया की शादियां होती हैं maram बीबी, तुम्हारी शादी कोई अनोखी नहीं हुई, और जो तुम्हारे साथ होने वाला है ना वो भी हर लड़की के साथ होता है। तुम कोई आसमान से उतरी परी नहीं हो जिसका शौहर इसके करीब आने की कोशिश नहीं करेगा। इसे अपने दिल को समझाया था। अभी दो साल पहले की ही तो बात थी जब यही सारी बातें छोटी अम्मी ने तमन्ना आपी से कही थी। कहने को तो ये बातें उसके सामने करने वाली नहीं थी, लेकिन फिर भी छोटी अम्मी ने कभी इन सब चीज़ों का ख्याल नहीं रखा था। और फिर तमन्ना आपी के ख्वाब भी तो ज़रूरत से ज़्यादा बड़े थे। इन्हें पढ़ा लिखा मल्टी नेशनल कंपनी में जॉब करने वाला शौहर चाहिए था। कहाँ उन्हें एक काम से बैंक में नौकरी करने वाला शौहर मिला था। तमन्ना आपी तो कभी भी उसके साथ खुश नहीं थी। उसका एक बच्चा पैदा करने के बावजूद भी आए दिन झगड़े होते रहते थे और वो घर बाहर छोड़ छाड़ कर आ जाती थी अपने मायके रहने के लिए। और फिर छोटी अम्मी के ही तो अल्फाज वो बहुत अच्छे तरीके से समझती थी। शौहर को किस तरह अपने बातों में उलझाना है, किस तरह अपनी उंगलियों पर नचाना है, ऐसी ऐसी टिप्स देती थी कि साथ वाली चारपाई पर लेटते हुए इसके कान भी लाल हो जाते थे। और अब यहाँ आकर इसके भाई ने भी तो कह दिया था कि नफ़रत गुनाहगार से नहीं बल्कि गुनाह से गिरनी है, हो सकता है उसे राह रास्त पर लाने के लिए अल्लाह की तरफ से ये उसका एक इम्तिहान हो और इसे अपने इम्तिहान में पास होना था। शौहर के साथ अच्छे लम्हात गुजारना कोई गुनाह नहीं था। वो इसका शौहर था और हर शौहर की तरह वो इससे भी एक अच्छी बीवी बनकर रहने की उम्मीद रखता था और इसे गलत चीज़ों से निकाल कर सही की तरफ लाने में उसे भी बहुत सारी चीज़ों पर कॉम्प्रोमाइज़ करना था। और जहाँ तक बात इसके हक की थी तो इसका पीछे हटना बनता नहीं था। फ़िलहाल वो इससे मोहब्बत जता रहा था, इतने अच्छे से बात कर रहा था। अगर वो इसके साथ प्यार से रहे तो मुमकिन था वो भी इसकी बातों को समझकर ये गलत रास्ता छोड़ दे। किसी को सही रास्ते पर लाने से बड़ी नेकी और कोई नहीं थी और ये इंसान तो इसका शौहर था। हालात कुछ भी रहे हो, मायने ये बात रखती है कि वो शख्स उसकी ज़िंदगी में क्या बनकर आया है।
इसे साड़ी पहनकर ब्लाउज भी पहन लिया था, जो काफ़ी छोटा था और उसकी कमर को कवर नहीं कर पा रहा था। एक लम्हे के लिए उसे शर्मिंदगी सी हुई थी, वो ज़रूरत से ज़्यादा जल्दबाजी दिखा रही थी और अब इस साड़ी की सिलवटें बांधी नहीं जा रही थी। या अल्लाह, इसमें भी क्या अलग से कोई साइंस लगेगी? ये किस तरह से होगा? मुझसे तो हो ही नहीं रहा। यहाँ अंदर जगह कम है, ऐसा करती हूँ बाहर जाकर बांधने की कोशिश करती हूँ। वो ड्रेसिंग रूम से बाहर आती हुई साड़ी को पूरी तरह से उठाए बाहर आकर आईने के सामने रुकी थी ताकि उसे समझ तो आए कि वो क्या कर रही है। हो गया, इतना भी मुश्किल नहीं था। वो सारी साड़ी की सिलवटें इकट्ठी करते हुए अपनी साड़ी के अंदर एडजस्ट करके पुरसुकून हो गई थी और फिर सामने से पल्लू उठाकर उसने ऊपर कंधे तक ले जाते हुए उसे एक आखिरी नज़र देखा था। वो परफेक्ट तैयार थी। बाल खोल दूं या बांधे रहने दूं? बांधे ही रहने देती हूँ, कौन सा मेरे पास फ़ोन है जो मैं अपनी कोई तस्वीर बना सकूँगी। हाय अल्लाह, मेरा फ़ोन किधर गया? जब इन लोगों ने मुझे और भाई को अगवा किया था तब तो मेरा फ़ोन मेरे पास था, उसके बाद कहाँ गायब हो गया? क्या मुझे फ़ोन के बारे में गैंगस्टर जी से पूछना चाहिए? वो आईने के सामने खड़ी सोच रही थी जब अचानक दरवाज़ा खुला। इसे पलट कर देखा था, दरवाज़ा तो इसने अंदर से बंद कर दिया था, तो ये दरवाज़ा खुल कैसे गया? लेकिन सामने खड़े kaizan को देखकर वो समझ गई थी कि कैसे खुला। यकीनन उसके पास दरवाज़ा खोलने की चाबी होगी, आखिर इसी का तो कमरा था। गैंगस्टर जी आप आ गए, मैंने आपकी भेजी हुई साड़ी पहन ली। इसे बड़ी फर्मा बरदारी से उसकी तरफ कदम बढ़ाते हुए बताया था। जब आगे की तरफ कदम उठाते हुए इसकी साड़ी इसी के पैरों में उलझकर इसकी सारी सिलवटों को ज़मीन पर गिरा चुकी थी। वह हैरान और परेशान ज़मीन पर पड़ी अपनी साड़ी को देख रही थी, जबकि kaizan मबहूत सा होकर बस दरवाजे के साथ टेक लगाए उसे देख रहा था। इसे ऐसा कोई नज़ारा मिलने वाला है, इस तरह की उम्मीद तो वो हरगिज़ इस मासूम लड़की से नहीं कर सकता था। हाय अल्लाह जी, ये क्या हो गया? वो रोने जैसी शक्ल बनाती ज़मीन पर बैठते हुए सारा कपड़ा उठाकर खुद पर फेंकने की कोशिश कर रही थी, जबकि kaizan वहीं खड़ा बस उसे देख रहा था। इसकी निगाहें बार बार इसकी तरफ उठ रही थी, जबकि kaizan पर बिल्कुल खामोश था। गैंगस्टर जी प्लीज़ आप इस तरफ ना देखें, वो मन्नत भरी आवाज़ में बोली थी। इसकी आवाज़ रोंदी हुई थी। उसे यकीन था अगर उसने चेहरा ना फेरा तो वो बैठ कर रोना शुरू कर देगी, लेकिन शायद उसका कुछ और ही करने का इरादा था। वो कदम दर कदम इसके करीब आते हुए इसके पास खड़ा हो गया था। वो साड़ी का कपड़ा अपने साथ लगाए उसे अपनी तरफ आते देखकर पीछे की तरफ अपने लिए कदम लिए कोई जगह ढूंढ रही थी छुपने की। kaizan बोला कुछ नहीं, बस उसके पास आते हुए उसके हाथ पर अपना हाथ रख कर खींचा। इससे पूरी शिद्दत से नफ़ी में सर हिलाया था, लेकिन वो इससे बिना कुछ बोले इसका हाथ अपने हाथ में कैद कर चुका था। साड़ी का सारा कपड़ा एक बार फिर से ज़मीन बोस हो चुका था, जबकि उसने शिद्दत से अपनी आंखें बंद कर दी थी। इसकी अगली कार्रवाई का इंतज़ार करने लगी। इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है baby, I am your husband, मुझे सब कुछ अलाउ है। वो इसके कान के करीब सरगोशी करता उसकी साड़ी को इससे ज़रा अलग करते हुए कपड़े को एक तरफ फेंक चुका था।
अगर तुम ये सोच रही हो कि मैं तुम्हें खुद अपने हाथों से साड़ी पहनाऊंगा तो ये सारे काम मुझसे नहीं होते और ना ही मैंने किसी से साड़ी पहनाने की ट्रेनिंग ली हुई है। इसकी कमर पर अपना हाथ रखते हुए इसने एक झटके से उसे अपनी तरफ खींचा था। मेरे सारे जज्बात को तुमने बहुत बुरी तरह जगाया है maram, और सच कहूँ तो मैं यूँ अपनी निगाहों के सामने देखकर अपने होश गंवा बैठा हूँ। अब यहाँ से पीछे हटा तो मर जाऊँगा और मुझे यकीन है तुम मुझे मारना हरगिज़ नहीं चाहोगी। इसकी गर्दन पर अपने लब रखते हुए वो सरगोशाना अंदाज में बात कर रहा था। मैं गैंगस्टर जी, मैं, मेरा नाम kaizan है। तुम मुझे अपने मेरे पूरे नाम से बुला सकती हो। किसी किताब में नहीं लिखा है कि शौहर को इसके पेशे के लिहाज से मुखातिब किया जाना चाहिए। उसके गिर्द अपना हिसार तंग करते हुए वो इसकी गर्दन को अपने लबों के लम्स से महकाने लगा था। उसकी ठंडी गर्दन इसके होठों के गर्म लम्स से दहकने लगी थी और अब आहिस्ता आहिस्ता वो गर्दन से इसके कंधे तक का रास्ता बना रहा था। इसके लब इसकी पूरी गर्दन को महका रहे थे। उसका शिद्दत भरा अंदाज वो बंद आंखों के पीछे से महसूस कर रही थी। जब उसने उसकी गर्दन को पीछे से ही अपनी हिसार में लेते हुए उसका सर अपने सीने से लगाकर इसके होठों को अपने लबों में कैद कर लिया था। इसके अंदाज में अजीब सी दीवानगी थी। वो जैसे बरसों से प्यासा था और अपनी प्यास इसके लबों के जाम से मिटाना चाहता था, लेकिन उसकी सांसें थमने लगी थी। इसका दिल जैसे धड़कना भूल गया था। वो इसको इससे दूर करने की जद्दोजहद कर रही थी, लेकिन उसका हाथ बुरी तरह उसके हाथ में कैद था, जबकि दूसरे हाथ को वो इसके गिर्द बनाए हिसार में कैद कर चुका था और ना जाने शिद्दत की कौन सी तहरीर रकम करना चाहता था कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। वो अगले ही लम्हे उससे पीछे हटती बेड पर जा गिरी थी। वो इतनी ज़्यादा घबरा गई थी कि बेड पर पड़े कंफर्टर को ही इसे खुद पर ओढ़ कर एक नज़र दरवाजे की तरफ देखते सहमे हुए उसे देखा, जो गहरी निगाहों से उसे देख रहा था। दरवाजे की दस्तक पर तो इसको कोई असर ही ना हुआ था। वो तो बस इसकी घबराहट को नोट कर रहा था। ठीक हो तुम? वो थोड़ा परेशान था, इसके पास बैठा था, जबकि वो खुद ही अपनी बौखलाहट को समझ ही नहीं पाई थी। शायद इसकी कुर्बत का ही असर था जो बस किसी भी तरह इसकी पनाहों से निकलने की राह ढूंढ रही थी। अपने चेहरे पर हाथ फेरते हुए इसने हाँ में सर हिलाया था। रिलैक्स जाना, मेरे पास आने पर इतना घबरा रही हो मेरी जान, ये तो शुरुआत है, अभी तो बहुत मंजिलें तय करनी है। अभी से तुम्हारी हालत इतनी ख़राब हो रही है, सारी ज़िंदगी गुजारनी है मेरे साथ, और सबसे पहले यह हसीन रात जिसमें एक दूसरे को बहुत करीब से जानना है, समझना है। हमने खुद में हिम्मत पैदा करो, मुझ जैसे शख्स को बर्दाश्त करना आसान नहीं है। वो इसके माथे से पसीना साफ करता हल्का सा मुस्कुराया था, फिर उठकर खड़ा हो गया। रिलैक्स हो जाओ, मैं देखता हूँ कौन है दरवाजे पर। वो इसे कहते हुए दरवाजे के पास आया था।
दरवाज़ा खोलकर दरवाजे से बाहर निकल आया, क्योंकि उसका कोई इरादा ना था कि बाहर खड़े इंसान को वो अपने कमरे के अंदर के हालात बताएं। kaizan खाना तैयार है, तुम ले आओ maram को ताकि वो भी खाना खा ले। rasal ने उसकी तरफ देखते हुए कहा। कभी वो इसे maram कहता तो कभी भाभी। खैर kaizan को एतराज़ ना था, वो इसे जो भी कह कर पुकारे। हम बाद में खाएंगे, तुम लोग खाना खा लो और फिलहाल हम मसरूफ़ हैं, देखना कोई इस तरफ ना आए। नो डिस्टर्बेंस। इसने बस इतना कहकर दरवाज़ा बंद करना चाहा। क्या maram ने तुम्हें मेरे बारे में कुछ कहा है? कोई शिकायत वगैरह की है? इससे पहले कि वो दरवाज़ा बंद करता इसने पूछा। अभी तक तो नहीं की, लेकिन अगर उसने कोई शिकायत की तो तैयार रहना, क्योंकि इसके मामले में मैं किसी को नहीं बख्शूंगा। वो कहकर दरवाज़ा बंद कर गया, जबकि rasal की जान सचमुच में मुश्किल में पड़ गई थी। अब ठीक हो तुम? वो वापस इसके पास आते हुए पूछने लगा था। वो अब भी वैसी ही बेड पर बैठी हुई थी। जी, इसे बड़ी मुश्किल से जवाब दिया था, हालांकि उसके करीब बैठने पर ही उसकी जान जा रही थी। मैंने rasal से कह दिया है हम मसरूफ़ हैं और हमें तंग ना किया जाए। ठीक किया ना मैंने? बेकार में वो हमारे रोमांटिक मोमेंट्स को स्पॉइल करे, मुझे ये बड़ा बात बर्दाश्त नहीं। उसके कंधे से कंफर्टर हटाते हुए वो इसके मज़ीद करीब होने लगा था। मुझे बहुत ज़ोरों की भूख लगी हुई है, वो घबराते हुए इसे बताने लगी थी, जबकि वो इसकी बात सुनकर मुस्कुराया। हम एक साथ मिलकर सुकून से खाना खाएंगे maram, मैं मज़ीद तुमसे कुछ नहीं कहूँगा। ये लम्हात मेरे लिए बहुत अजीज़ है, बहुत ख़ास है, जिन लम्हात में तुम मेरे साथ मेरे करीब होगी, मेरी बाहों में। मैं इन लम्हात को अपनी तमाम तर जज्बात के साथ महसूस करना चाहता हूँ। मेरा नहीं ख्याल कि तुम मेरे इन मोमेंट्स को स्पॉइल करना चाहोगी। इसके कंधे से ब्लाउज सरकाते हुए इसने बड़ी मोहब्बत से उसे चूमा था। वो खामोशी से इसके सीने पर अपना सर रख चुकी थी। अपने आप को इसके हवाले करते हुए इसने अपनी आंखें बंद कर ली थी, जबकि वो बहुत नरमी से उसे अपनी पनाहों में लेते हुए आहिस्ता से उसका सर तकिए पर रखता अपनी शर्ट के बटन खोलते हुए शर्ट को एक तरफ फेंक चुका था। वो खामोशी से उसे देख रहा था। ना जाने कितनी देर वो इसे देखता रहा। जब उसे अपने आसपास वो महसूस ना हुआ तो इसने आंखें खोलकर उसकी जानिब देखा। वो शर्ट लेस इसके सामने खड़ा था। वो आंखें बंद कर लेना चाहती थी, लेकिन उसके सीने से शुरू होता वो कट का निशान इसके पेट तक आ रहा था। वो चाहकर भी अपनी आंखें बंद ना कर सकी थी। इतना लंबा कट कोई बला भला उसे कैसे दे सकता था। वह हैरान सी उसे देख रही थी, जबकि वो आहिस्ता से इसके ऊपर झुक गया। इस तरह से मुझे मत देखो maram, मेरा जिस्म ऐसे ही ज़ख्मों से भरा पड़ा है और मेरी ज़िंदगी भी, मुझे यकीन है कि तुम मेरी ज़िंदगी में इन सारे ज़ख्मों पर मरहम का काम करोगी। बनोगी ना तुम मेरे हर दर्द की दवा, करोगी ना मुझसे ऐसी मोहब्बत जो कभी किसी ने नहीं की। वो इसके चेहरे को अपने हाथों में थामे जा बजा इसके चेहरे पर अपनी मोहब्बत की महर सब्त कर रहा था, जबकि वो चाहने के बावजूद भी अपनी आंखें बंद नहीं कर पाई थी। इसका जिस्म सचमुच में ज़ख्मों से भरा हुआ था। जब अचानक ही उसने उसका हाथ थाम कर अपने सीने पर रखा और फिर आहिस्ता आहिस्ता इस ज़ख्म को छूते हुए इसका हाथ इसके पेट तक आ गया था। इसके अंदाज पर वो मुस्कुराया। शायद वो हैरान थी कि इतना बड़ा ज़ख्म खाकर वो ज़िंदा कैसे बच गया था, जबकि वो इसके चेहरे को थामे हुए इसके लबों पर अपनी मोहब्बत की दास्तान रकम करने लगा था। उसके अंदाज में किसी तरह की कोई नरमी नहीं थी, बल्कि वो तो भरपूर मोहब्बत पूरे हक से जता रहा था। शायद उसे नरमी करना आता नहीं था। किसी औरत के साथ मोहब्बत भरे लम्हात किस तरह गुजारे जाते हैं, इस चीज़ का शायद उसे अंदाज़ा नहीं था। तभी वो इसके महकते वजूद को अपनी बाहों में कैद किए उसकी रनाइयों में खोता चला जा रहा था। वो इसकी बाहों से आज़ाद होना चाहती थी, उसकी कुर्बतों से दूर होना चाहती थी, लेकिन शायद अब ये मुमकिन नहीं था। इसकी एक एक सांस को कैद कर चुका था और वो चाह कर भी उसे रोक नहीं पा रही थी। वो बस उसे खुद में कैद किए उसे अपना आप बनाता चला गया था। वो इसकी थी और इसकी हो रही थी। इसके लिए इतना ही काफ़ी था कि maram को इसके साथ हर तरह से कंप्रोमाइज़ करना था। उसे kaizan को kaizan के रूप में कबूल करना था। वो इसके साथ कोई झूठा ताल्लुक़ नहीं बनाना चाहता था। वो जैसा था, जो था, उसके सामने था। इसके लबों पर, उसकी शहरग पर, उसकी गर्दन पर जाम बजा अपनी शिद्दतों के निशान छोड़ चुका था। वो इसके अंग अंग में अपनी मोहब्बत उंडेलता जा रहा था, जबकि maram उसकी बाहों में खुद को बेबस महसूस करती अपना आप उसके हवाले कर गई थी। मज़ाहमत की कोई गुंजाइश इसने छोड़ी ही नहीं थी। बस वो इसकी थी और इसने इस पर इस बात की महर लगा दी थी। वो उसके सीने पर सर रखे आंखें बंद किए हुए थी, लेकिन वो अपने कानों में उसके धड़कते दिल को महसूस कर रही थी। आप सो गए क्या गैंगस्टर जी? इसे बहुत आहिस्ता से सर उठाकर उसे पूछा था। वो आंखें बंद किए हुए था, जवाब न दिया। ये तो सचमुच सो गए, मुझे सोने ही नहीं दे रहे थे, खुद कितने मज़े से सो गए हैं। बस के सीने पर हाथ रखती सामने लगे वॉल क्लॉक को देखने लगी, जो शाम के साढ़े छः बजा रही थी। इसे शदीद भूख लग रही थी। अपने मुँह जोर जज्बात की नज़र वो इसका लंच तो कर ही चुका था और जिस तरह घोड़े बेच कर वो सो रहा था, उसे लग रहा था कि उसका डिनर भी गुल होने वाला है और भूख से उसकी जान निकल रही थी। भूखे पेट इस देव को झेल कर इसने अपनी नाजुक सी जान पर काफ़ी जुल्म किया था। अब तो उठने की भी हिम्मत नहीं हो रही थी, लेकिन उसकी कुर्बतें और शिद्दतें याद करते हुए इसके गाल भी सुर्खी से दहक रहे थे। जब अचानक ही नज़र एक बार फिर से उसके सीने से शुरू होती लाइन पर गई थी। ऐसा लगता था जैसे किसी ने उसके सीने को चीरा हो। आज के दौर में कोई तलवार का इस्तेमाल नहीं करता था, तो क्या ये किसी ऑपरेशन का निशान था? इसके सीने के करीब से शुरू होता वो निशान इसके पेट पर जाकर ख़त्म हुआ होता था। वो बेहद खूबसूरत जिस्मानियत का मालिक था। चौड़ा सीना, सिक्स पैक्स, फूले हुए बाजू, यकीनन वो कसरत से जिम करता था। अपने आप को इसने बहुत फिट और पुरकशिश बनाया हुआ था, लेकिन इसके बावजूद भी उसके सीने पर मौजूद ये निशान किसी की भी तवज्जो अपनी जानिब खींच सकता था।
वो बुरी तरह से उलझी हुई थी। क्या हुआ था उसे ना जाने क्यों वो बहुत मुहतजिस हो गई थी। ये जानने के लिए वो जानना चाहती थी कि आखिर उसके साथ क्या हुआ है। गैंगस्टर जी, इसके सीने के बीच हाथ रखते हुए इसने इसे ज़रा सा हिलाने की कोशिश की थी। इस वक्त इसने इसकी शर्ट जेब तन की रखी थी जो इसे बहुत ज़्यादा लूज थी। वो इसे जगाने की कोशिश कर रही थी लेकिन वो ना उठा। गैंगस्टर जी उठिए ना प्लीज़, वो इसके सीने पर हाथ रखे हुए बोली। जब वो एक ही झटके में उसे अपने करीब खींचते हुए अपने सीने से लगा था, खुद में कैद करता करवट बदल गया था। अब मंजर ऐसा था कि वो इसके नीचे एक बार फिर से कैद हो चुकी थी, जबकि वो इसे किसी तकिए की तरह खुद में दबोचे आरामदाह नींद लेने में मसरूफ़ था। गैंगस्टर जी, मेरे पेट में मेरे चूहे मर जाएंगे, आप क्या मुझे भूखा रख के मारेंगे? अब अगर आपने मुझे खाना नहीं दिया तो मैं रोना शुरू कर दूंगी। इस दफ़ा इसने अपनी आवाज़ ज़रा तेज़ की थी, जबकि वो नींद से पूरी आंखें खोलता उसका चेहरा देखने लगा। रोने के अलावा और कोई काम आता है क्या तुम्हें? रो रो कर मेरा मूड ख़राब करने की कोशिश बहुत की थी तुमने, लेकिन तुम्हारी महक के जादू में तुम्हारे आंसू नज़रअंदाज हो गए। लेकिन ये वक्त मेरे लिए मेरी ज़िंदगी का सबसे हसीन लम्हा है और मैं ये लम्हा अभी ख़त्म नहीं करना चाहता। मैं अभी अपनी मोहब्बत को एक बार फिर से महसूस करना चाहता हूँ। इसके चेहरे को थामते हुए वो उसके लबों पर झुकने ही लगा था जब इसने इसके लबों पर अपना हाथ रख दिया था। मुझे भूख लगी है, वो मन्नत भरे लहजे में बोली। इसकी निगाहों से उसे घबराहट हो रही थी, जबकि उसकी एक बार फिर से पेश कदमी उसे बुरी तरह बौखला गई थी। वो तो बस कैसे भी उसकी पनाहों से आज़ादी चाहती थी। हाथ हटाओ, वो हुक्म दे रहा था। maram उसके सख्त लहजे पर सहम सी गई। इसे फ़ौरन हाथ हटाया, जबकि वो इसके लबों की नरमाहट महसूस करने लगा। जिन खूबसूरत लम्हात की वो बात कर रहा था, इन लम्हात में इसे सिवाय मज़ाहमत के और कुछ नहीं किया था, लेकिन इसने उसकी किसी बात का बुरा नहीं माना था। शायद वो उसके जज्बात को समझ गया था, शायद वो अपनी दीवानगी की शिद्दतों को भी समझता था। वो उसकी मोहब्बत थी, वो सिर्फ इससे मोहब्बत करना चाहता था और उसने कर ली थी। इसने उस हिसाब से बेतहाशा मोहब्बत कर ली थी और इसका दिल अभी तक भरा नहीं था। वो उसे बाहों में कैद रखना चाहता था, लेकिन उसके पेट का क्या करता जो बिल्कुल खाली था। आज के बाद मेरे घर वापस आने से पहले तुमने खाना भी खा लेना है और बाकी भी सारी ज़रूरी काम कर लेने हैं। मैं कोई बहाना नहीं सुनूंगा और ख़ासकर ऐसे मोमेंट्स में तुम्हारे किसी बहाने की मेरी नज़र में कोई अहमियत नहीं है। इसे जैसे वार्न किया था। चलो उठो, चलकर फ्रेश हो लेते हैं। वो इसका हाथ थामते हुए बेड से उठने लगा था। मैं नहा लूँगी, आप जाकर नहा लें। वो इसकी शर्ट से ठीक से अपने कंधों को कवर करते हुए उसने उसकी गर्दन के करीब से उसकी शर्ट के बटन को पकड़ भी लिया था। हाँ तो आ जाओ जान, दोनों साथ में हाँ, बात को एंजॉय करते हैं। वो शरारती अंदाज में इसकी तरफ देखते हुए बोला तो इसने फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाकर कंफर्टर भी खुद पर अच्छी तरह से फैला लिया। लाइक सीरियसली, तुम अब भी मुझसे शर्मा रही हो? वह हैरत से उसकी तरफ देखते हुए पूछने लगा था, जबकि वो निगाहें झुकाए पीछे देखने लगी थी।
जान, अब शर्माने वाले मराहल तय हो चुके हैं। अब तो लाइफ और रोमांस इंजॉय करने के मराहिल शुरू हुए हैं। वो अगले ही लम्हे कंफर्टर इस पर से खींच कर दूर फेंकता, उसे अपनी बाहों में उठाए वॉशरूम में लेके आता, जबकि वो दोनों हाथों में चेहरा छुपाए उसके सीने में अपना पनाह ढूँढने लगी। वो मैं, प्लीज़ आप बाहर जाए ना। इसने जैसे ही उसे नीचे उतारते हुए शॉवर नल की तरफ हाथ बढ़ाया, वो मन्नत भरे लहजे में बोली, क्यों डार्लिंग, अब क्यों इस तरह से शर्मा रही हो मुझसे? यार अब तो मैंने तुम्हें देख लिया है ना हर तरह से। वो इसके पास आते हुए इसकी शर्ट का ऊपरी बटन खोलने लगा था। आप क्या कभी मेरी ज़िंदगी में कोई बात नहीं मानेंगे? वो इसकी तरफ देखती शिकायती अंदाज में बोली। उसके चेहरे पर उड़ती हवाइयों को देखा था। वैसे मुझे अंदाज़ा नहीं है कि मुझे बाहर भेजकर तुमने कौन सी खुशी हासिल कर लेनी है, लेकिन चलो क्या याद करोगी, मैं तुम्हारी बात को मानता हूँ। जल्दी आना, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ तुम्हारा। नरमी से उसके लबों को चूमते हुए वो वॉशरूम से बाहर निकल गया था, जबकि उसके बाहर जाते ही उसने जल्दी से आगे बढ़ते हुए दरवाज़ा अंदर से लॉक कर लिया। इसकी ज़रूरत नहीं थी डार्लिंग, इतना भी बेएतबार इंसान नहीं हूँ मैं, और वैसे भी मैं अपनी ही मलकियत पर डाका नहीं डालता। वो दरवाजे पर आहिस्ता से उंगलियां बजाते हुए उसे बताता अपने काम में मसरूफ़ हो गया था, जबकि वो कितनी ही देर इस बात की यकीन दहानी करती रही कि अब वो दरवाज़ा खोल कर अंदर नहीं आ सकता। बाहर से किसी तरह की आवाज़ अंदर नहीं आ रही थी। शायद वो दोबारा से सोने लगा था। खैर जो भी था, उसे तो आज़ादी मिल चुकी थी ना। डार्लिंग, तुम्हारे कपड़े मैं यहाँ दरवाजे के पास रख रहा हूँ, फ्रेश होकर पहन लेना। मैं साथ वाले कमरे में फ्रेश फ्रेश होकर आता हूँ। वो दरवाजे पर दस्तक देते हुए बोलकर शायद जा चुका था। इसे दरवाज़ा खोलकर बाहर झांका तो वहाँ कुछ नहीं था। हाँ, लेकिन इसके कपड़े दरवाजे के बिल्कुल साथ ही रखे थे, जिन्हें उसने उठा लिया था। सुकून से फ्रेश होते हुए वो मुसलसल उसी के बारे में सोच रही थी जो चंद ही लम्हों में इसकी रगों में बस चुका था। कल तक जो इसके लिए कुछ नहीं था, आज वो बहुत कुछ बन चुका था। सिर्फ चंद लम्हात में वो इसकी रूह वो जिस्म पर अपना भरपूर हक जताकर उसे बता गया था उस पर सिर्फ उसका हक है। इसकी ज़िंदगी अब शायद इन आम लड़कियों जैसी थी जो शादी के बाद अपना घर बसाती है, या शायद इनसे बहुत मुख्तलिफ होने वाली थी, क्योंकि उसका शौहर कोई आम इंसान नहीं था, बल्कि वो किसी भी आम इंसान से बहुत ज़्यादा अलग था। वो एक ख़तरनाक तरीन मुजरिम था और इसकी ज़िंदगी जिसके साथ शुरू हुई थी वो अलग था सबसे। इसने उस शख्स को सही राह पर लाना था, उसने उस शख्स को गलत रास्ते से दूर लेकर आना था। मुश्किल था, लेकिन kaizan का मोहब्बत भरा अंदाज़ उसे उम्मीद दिलवा गया था कि वो इसके साथ एक अच्छे रिश्ते की शुरुआत ज़रूर करेगा, और ये भी कि वो बहुत जल्द सारे गलत काम छोड़कर आम इंसान जैसी ज़िंदगी गुजारेगा। वो आईने के सामने खड़ी अपनी गर्दन पर मौजूद इसके दिए शिद्दतों से भरपूर निशानात को दुपट्टे से छुपाने की कोशिश करने लगी थी। उसे अपने आसपास हर तरफ kaizan की खुशबू महसूस हो रही थी। वो शख्स बस चंद ही घंटों में उसके अंदर महकने लगा था। खुद को आईने में देखते हुए उसने अपने आसपास उसे बहुत शिद्दत से महसूस किया था। फिर एहसास हुआ कि वो आसपास नहीं बल्कि दिल के किसी कोने में छुप कर बैठ गया है।
इतनी देर लगा दी फ्रेश होने में, मैं कब से बाहर खड़ा इंतज़ार कर रहा था तुम्हारा। वो आईने के सामने खड़ा उसे देख रहा था जो वॉशरूम से निकलती उसे कमरे में देखकर कुछ हैरान थी। उसे लगा था कि उसे वापस आने में वक्त लगेगा। तुम्हारे बाल बहुत खूबसूरत हैं। वो साइड पर पड़ा टॉवल उठा था, इसका हाथ थाम कर उसे आईने के सामने लाते हुए उसके बालों को अपने हाथों से सुखाने लगा था। जी वो संभलते नहीं हैं। अपनी गर्दन पर उसकी उंगलियों के पूरों का लम्स महसूस करते वो घबरा कर वजाहत देने लगी। संभल जाएंगे, मैं हूं ना संभालने के लिए, तुम्हें भी और तुम्हारे बालों को भी, तुम बस मुझे संभाल लेना। इसकी गर्दन पर अपने लब रखते हुए इसने बड़ी चाहत से अपने लबों का बेबाक लम्स छोड़ा था, जबकि वो कुछ बोली नहीं थी, बस खामोशी से उसके लम्स को अपनी बंद आंखों से कबूल करती इसकी तरफ रुख करने लगी। भूख लगी है मुझे, इसे बताया तो kaizan मुस्कुरा कर उसे अपने साथ चलने का इशारा कर चुका था, जबकि कमरे से निकलने से पहले इसने अपने बालों को ठीक से अपने दुपट्टे में छुपाया था और साथ ही अपने दुपट्टे को ठीक से फैलाया था, जिस तरह उसने सुबह से फैला के रखा था। जबकि इसका यह अंदाज़ kaizan को पसंद आया था। वो इसे लेकर बाहर आया, जहाँ rasal और rafeel दोनों सोफे पर बैठे बातों में मगन थे। इन्हें आते देख वो दोनों ही उठकर खड़े हो गए थे। kaizan, वो बाग की हालत बहुत ख़राब है। वो दरअसल डब्लू को शाम को खेलने के लिए बाहर निकाला था तो वो बाग की तरफ चला गया और सारे बाग की तोड़ फोड़ कर डाली। अभी कुछ लोग लगाए हुए हैं वहाँ काम के लिए। उसे बाहर कुछ लोगों की मौजूदगी महसूस हुई तो इसने बाहर की तरफ देखा था, जिस पर फ़ौरन ही rasal ने उसे वजाहत दी थी। क्या मतलब डब्लू ने ख़राब कर दी हालत? डब्लू इस तरफ क्यों गया था और इसका इस तरफ क्या काम था भला? वो जाता ही कहाँ है इस तरफ? वो इन दोनों को देखने लगा था। ऐसा तो मुमकिन नहीं था कि डब्लू कभी बाग की तरफ जाए। जब से उसने ये घर बनवाया था डब्लू कभी उस तरफ गया नहीं था और ना ही वो इस तरफ जाना पसंद करता था, तो फिर तोड़ फोड़ करने का मतलब तो हरगिज़ वो समझ नहीं पाया था। नहीं पता नहीं, लेकिन वो वहाँ गया था और वहाँ मौजूद सारे पौधों की उसने हालत ख़राब कर दी है, जबकि एक पौधे को मुंह में लेकर बैठा हुआ है। इसे दरवाजे की तरफ इशारा करते हुए उसे बताया तो maram की चीख निकल गई। उसे दरवाजे के पीछे सुकून से मुंह में गुलाब के फूल की टहनी रखे देखकर, इसके मुंह में गुलाब के फूल का पौधा था जिसकी हालत बिगड़ी हुई थी। हाँ, लेकिन फूल पर चंद पंखुड़ियाँ मौजूद थी। डब्लू, ये क्या हरकत है? उसे गुस्से से डब्लू की तरफ कदम बढ़ाते हुए पूछा, जो अगले ही लम्हे ज़मीन से उठकर खड़ा हो गया। इसका डब्लू बहुत समझदार था, वो कोई भी काम बेवजह या फजूल में नहीं करता था। मैंने उसे रोकने की बहुत कोशिश की थी, लेकिन ये तो मुझे ही खाने पर आ गया है, इसीलिए मैं उसे ही दूर से देख रहा था। rafeel ने शिकायतनामा खोला था, जबकि वहीं खड़ी maram कांपे जा रही थी। डब्लू, तुमने ऐसा क्यों किया? बाग की हालत ख़राब कर दी। तुम्हें पता है वो बाग तुम्हारी मम्मी को कितना ज़्यादा पसंद आया था? उसके मुंह से गुलाब का पौधा निकालने की कोशिश कर रहा था, जो उसके मुंह को थोड़ा सा ज़ख्मी भी कर चुका था। शायद इसे हल्का सा कांटा लगा था। इसे चंद कदम आगे बढ़ाकर वो पौधा maram के कदमों में रखकर इसके पैर को चाटा था, जबकि वो बुरी तरह से कांप रही थी। इसमें इतनी हिम्मत भी ना रही थी कि वहाँ से भाग जाती। अच्छा तो ये फूल तुम अपनी मम्मी के लिए की लाए हो, लेकिन फूल तोड़ने का एक तरीका होता है। सारा बाग ख़राब कर दिया तुमने।
एक फूल के चक्कर में, और जो तुम फूल लेकर आए हो वो इतना भी प्यारा नहीं है कि तुम्हारी मम्मी उसे अपने पास रख ले। वो फूल ज़मीन से उठाते हुए maram के हाथ में पकड़ाने लगा था, लेकिन इसके हाथों की लर्जिश को महसूस करके वो इसे अपने करीब कर गया, जो अगले ही लम्हे उसके कंधे से लग कर ज़ारों कतार आंसू बहाने लगी थी। मौत को शायद वो बहुत करीब से देख रही थी। रिलैक्स जान, इतना क्यों घबरा रही हो यार, मेरा बच्चा तुम्हारे लिए फूल लेकर आया है, वो तुम्हें खुश करने की कोशिश कर रहा है। यकीनन उसने rafeel की नकल की है, ये हर रोज़ अपनी गर्लफ्रेंड के लिए फूल तोड़कर लेकर जाता है। यकीनन मेरे बच्चे ने तुम्हें खुश करने की कोशिश की है, तुम्हें उसे अप्रिशिएट करना चाहिए और तुम खड़ी कांप रही हो। इधर आओ मेरे बच्चे, थोड़ा सा प्यार करो इसे, बताओ कि तुम्हें इसका फूल कितना ज़्यादा पसंद आया। वो इसका हाथ नरमी से उसकी कमर पर फेर रहा था, जबकि उसका हाथ तो बुरी तरह से कांप रहा था, लेकिन वो पूरी तरह kaizan के सीने में छुपी हुई थी। डब्लू की तरफ तो देख भी नहीं रही थी। डब्लू बहुत प्यारा है, बहुत अच्छा बच्चा है, वो फजूल शरारतें नहीं करता, फजूल में तंग नहीं करता, ये तुम्हारा बहुत ख्याल रखेगा, तुमसे बहुत प्यार करेगा, तुम्हें भी उसे प्यार करना होगा। वो अभी आहिस्ता आहिस्ता उसके हाथ को हरकत दे रहा था, जबकि डब्लू खुश हो रहा था, बल्कि बहुत खुशी से उससे प्यार वसूल कर रहा था। चलो डब्लू, अब जाओ, जाकर आराम करो, आइंदा कोई फूल तोड़ने के लिए बाग की तरफ मत जाना। अब तुम्हारी मम्मी देखो कितना डर रही है तुमसे, उसे तुम्हारे साथ एडजस्ट होने में थोड़ा वक्त लग जाएगा। चलो अब तुम जाओ मेरे बच्चे। वो प्यार से उसे समझाते हुए बाहर भेज चुका था, जबकि डब्लू भी अपनी मम्मी से मिलकर खुशी-खुशी बाहर चला गया था और वो अब तक इसके सीने से लगी कांपने में मसरूफ़ थी। जान कोई और आयत रह गई है तो वो भी पढ़ लो, शायद मेरे हिस्से में थोड़ी नेकियां आ जाए। वो उसे खुद से अलग करते हुए बोला तो इसने बड़ी मुश्किल से एक आंख खोलकर वहां डब्लू को तलाशना चाहा था। क्या हुआ, तुम डब्लू को ढूंढ रही हो? मैं बुला लूँ वापस उसे? उसे घबराता देख इसने पूछा तो इसे न फौरन नफ़ी में सर हिलाया था। इसका दिल अब बुरी तरह से कांप रहा था। उसने उसे खुद से अलग करना चाहा तो वह मज़ीद उसके सीने में छुप गई। इसकी यह हरकत kaizan को मज़ीद उसका दीवाना बना गई थी। जान, वो ना तो तुम्हें डराएगा ना तुम्हें कोई नुकसान पहुंचाएगा, वो तुमसे बहुत मोहब्बत करता है। चलो आओ हम खाना खाते हैं, लेकिन इससे पहले हाथ धो ले। वो इसका हाथों को थामते हुए बोला, जबकि उसने कांपते हुए दरवाजे की तरफ देखा जहां दूर दूर तक कोई नहीं था। वो कुछ हद तक रिलैक्स हुई थी। वैसे maram, तुम ज़रूरत से ज़्यादा डरपोक नहीं हो, मतलब तुम उस मासूम बच्चे से डरती हो। वो तुमसे कितना प्यार करता है, तुम्हें उससे प्यार करना चाहिए जिस तरह हम सब उससे प्यार करते हैं। rasal, तुम तो फजूल में डर डर कर कांप रही थी, अब भी वक्त है, तुम डील कर लो मेरे साथ। rafeel इसके बिल्कुल पास बैठा उससे बातें कर रहा था, बल्कि वही बोल रहा था। वो तो बस खामोशी से खाना खा रही थी। आप मुझसे इस तरह से बात मत करें प्लीज़, मैं इंसान हूँ और मुझे जानवरों से डर लगता है। वह हाथ रोक कर उसकी तरफ देखते हुए बोली तो rafeel फ़ौरन अपनी कुर्सी थोड़ी पीछे कर गया था। वो इतने आहिस्ता आवाज़ में इससे बात कर रहा था और जब बोली तो इतना ऊंचा के पास बैठा kaizan और rasal भी इसकी बात को सुन गए थे। अगर आपको डर नहीं लगता तो इसका मतलब ये है कि आप लोगों ने उसके साथ वक्त गुजारा है। मैं तो अभी अभी आई हूँ और आपको मैंने खुद से बात करने से मना किया था ना।
आप मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। आपने मेरा नाम ख़राब किया था। मेरे भाई ने इतनी ही मोहब्बत से मेरा नाम रखा है। खबरदार जो आपने आइंदा मेरा नाम ख़राब करने की कोशिश की और मुझे नहीं करनी है आपके साथ कोई भी डील। और आपको पता है गैंगस्टर जी, ये जो है ना, ये वाले बड़े भैया, ये मुझे दिन में कह रहे थे कि अगर आपने मुझ पर, मुझे आसमान पर पहुंचाया है तो ज़मीन पर लाने में भी आप वक्त नहीं लगाएंगे। मतलब ये आपको लेकर मुझे इस तरह से बातें क्यों सुनाते हैं? इन दोनों को ना उल्टा लटका देना चाहिए। इतना बुरा लगा है मुझे जब कोई मुझसे इस तरह से बात करता है। इन लोगों को तो बात करनी नहीं आती। ये दिन में मुझसे इतने गुस्से से बात कर रहे थे और इन दोनों को देखते हुए वो बोल रही थी, जबकि वो दोनों ही खामोशी से सर झुकाए हुए थे, जबकि वो इन दोनों को घूर रहा था। rasal, तुमने क्या कहा था उससे? चलो rafeel की बात से तो वो पहले ही बाखबर था, यकीनन नई बात इसके लिए rasal वाली ही थी। वो डब्लू को इग्नोर कर रही थी, तो मैंने सिर्फ ये कह दिया था कि कि मुझे उड़ने की ज़रूरत नहीं है, आप ज़मीन पर लाने में ज़्यादा वक्त नहीं लगाते और शायद सीधा आसमान पर पहुंचा देते हैं, कुछ ऐसा ही कह रहे थे ये। वो रुका ही था कि वो फ़ौरन वो बोलती अपनी शिकायत मुकम्मल कर गई। तुमने मेरी बीवी से उस लहजे में बात की? वो बेयकीनी से उसकी तरफ देखते पूछ रहा था, जबकि वो सफाई में कुछ बोल ही नहीं पा रहा था। उसे अब तक यकीन नहीं आ रहा था ये छोटी सी मासूम सी लड़की इतनी बड़ी चुगलखोर निकलने वाली है। आपको मेरी बात पर यकीन होना चाहिए ना। वह अचानक उसके बाजू में अपने दोनों हाथ डालती उसे अपना यकीन दिलाती बेहद मासूम लगी थी। तुम दोनों आज रात इस घर से बाहर रहोगे, वह फैसला सुनाते हुए उठा, जबकि इसकी सज़ा सुनकर वो दोनों एक दूसरे को देखते नफ़ी में सर हिलाने लगे। kaizan, खुदा के लिए कैसा जुल्म कर रहे हो? जंगल ख़तरनाक है, जानवरों से भरा हुआ है, वो एक रात में हमारा कीमा बनाकर खाएं जाएंगे। वो जंगली जानवर है rasal, और ऐसा कुछ नहीं करेंगे, बल्कि वो तुम लोगों का ताज़ा गोश्त खाएंगे, वो पकाने की जहमत भी नहीं करेंगे। वो इसकी बात की दरस्तगी करते हुए maram का हाथ थामता उसे कमरे की तरफ ले जाने लगा था। kaizan प्लीज़ माफ़ कर दो, खुदा के लिए यार, उस जंगल में तो हमारी हड्डियाँ अगले जन्म तक नहीं मिलेगी। rasal ने फ़ौरन उसके रास्ते में आते हुए कहा, मैंने कह दिया ना सो कह दिया, गेट आउट। अब तुम दोनों मुझे इसके घर के अंदर नज़र ना आओ, कम से कम कल सुबह तक तो हरगिज़ नहीं। कोशिश करना तुम लोगों की जान बच जाए, क्योंकि तुम दोनों ने ही मेरे लिए बहुत अजीज़ हो और मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों ज़िंदगी भर मेरे बेहतरीन साथी बन कर रहो। तुम दोनों की मौत मैं अफोर्ड नहीं कर सकता। वो जैसे हुक्म दे रहा था। kaizan प्लीज़, maram सॉरी, देखो मेरी बहन, मेरी बच्ची, मुझसे गलती हो गई, क्यों हमारी जान लेना चाहती हो यार? इस वक्त सिर्फ तुम ही हमारी मदद कर सकती हो। देखो हम तुम्हारे सामने हाथ जोड़ते हैं, हमें बचा लो। जंगली जानवरों से भरा हुआ है जंगल, हम उसके घर के बाहर एक रात भी सरवाइव नहीं कर सकते। rafeel उसके सामने हाथ जोड़ने लगा। गैंगस्टर जी उन्हें माफ़ कर दीजिए, या आइंदा मुझे कुछ नहीं कहेंगे, मुझे इन दोनों पर यकीन है। वो अचानक ही उसका हाथ जो पहले ही उसके हाथ को मजबूती से थामे हुए था, इसके साथ लगती लाड़ से बोली। अंदाज में वही मासूमियत थी जिसे देखकर वो इस पर निसार होने लगा था।
लेकिन इन्हें सज़ा मिलनी चाहिए। इन दोनों ने तुम्हारे साथ बदतमीज़ी की है। वो अब भी पीछे हटने को तैयार ना था। हाँ तो ठीक है, हम इन दोनों को डब्लू वाले पिंजरे में बिस्तर लगा कर दे देते हैं। आज रात ये दोनों वहीं पर सोएंगे, मिल जाएगी इन दोनों को सज़ा। इसे दांतों की नुमाइश करते हुए rasal की तरफ देखा था, जो आज सुबह डब्लू के साथ हमदर्दी करने की वजह से ही तो इस वक्त यहाँ पर फंसा हुआ था। इन दोनों को यकीन नहीं आ रहा था ये वही लड़की है जो अभी यहाँ खड़ी डब्लू की वजह से कांप रही थी। डब्लू के साथ नहीं, rafeel तो मन्नतें कर रहा था, जबकि rasal भी डब्लू के साथ रात गुजारने के बारे में नहीं सोच सकता था। अरे क्यों नहीं, लोग तो रात को अस्तबल में भी सो जाते हैं जहां घोड़े और भेड़ बकरियां बांधी हुई होती हैं। अरे आपको तो खुश होना चाहिए कि आपको एक सफ़ेद चीते के साथ रात गुजारने को मिल रही है, और तो और आपको आरामदा बिस्तर भी मिलेंगे। मिलेंगे ना? इसे एक बार फिर से kaizan के बाजू से लटक कर पूछा था, जो कब से उसकी शरारती अंदाज देखकर मुस्कुरा रहा था। ऑफ कोर्स मिलेंगे, इन दोनों के बिस्तर डब्लू के पिंजरे में लगा दो और आराम का खास ख्याल रखना। इसे दरवाजे पर खड़े मुलाजिम को हुक्म दिया, जो फौरन अपने काम पर लग चुका था, जबकि kaizan कुछ भी बोले बिना maram का हाथ थामता उसे अंदर ले गया था और वो दोनों इसे पुकारते रह गए, लेकिन इसने इन दोनों को सिरे से नज़रअंदाज कर दिया था, जबकि जाते जाते maram ने इन दोनों को मुंह चिढ़ाया था। जान, ये तुम क्या कर रही हो? वो वॉशरूम से निकलकर बाहर आया तो इसे खिड़की से बाहर की तरफ झांकते हुए देखा। मज़े ले रही हूँ इन लोगों की हालत के, आइए आप भी लीजिए ना। वो खुश होते हुए उसे भी इनवाइट कर रही थी। वो थोड़ा हैरान होता खिड़की के पास आया, जहाँ खिड़की से नीचे की तरफ डब्लू का पिंजरा साफ नजर आ रहा था और इन दोनों के बिस्तर पिंजरे के अंदर लगा दिए गए थे। कितना मज़ा आ रहा है ना, हम ज़्यादा देर इनको वहाँ नहीं रखेंगे, ठीक है ना? बस थोड़ा सा डरा कर निकाल लेंगे। आए बड़े मुझे बातें सुनाने वाले हैं। I am sorry gangster जी, आपको बुरा लग रहा होगा ना कि आपके दोस्त वहाँ उस पिंजरे में सोएंगे। वो इसकी तरफ देखते हुए कहने लगी। नहीं, मुझे बुरा भला क्यों लगेगा, अगर वो लोग वहाँ नीचे सोएंगे तो, बल्कि ये तो और अच्छी बात है। मुझे अंदाज़ा होना चाहिए वो किस तरह के हालात का सामना कर सकते हैं। वो बेफिक्र होते हुए सोफे पर आ बैठा था, जब वो भी खिड़की छोड़कर उसके पास आकर बैठ गई। आपसे एक सवाल पूछ सकती हूँ? इसके पास बैठते इसकी शर्ट के ऊपरी बटन के पास से नज़र आते उसे ज़ख्म पर उसकी गहरी नज़र थी, जिसे kaizan ने भी महसूस कर लिया था। तुम्हें मुझसे कोई भी सवाल पूछने के लिए इजाज़त तलब करने की ज़रूरत नहीं है। पूछो कौन सा सवाल है जो तुम्हें तंग कर रहा है। वो पीछे सोफे से टेक लगाते हुए उसे अपनी निगाहों के हिसार में ले चुका था। ये ज़ख्म कैसे लगा आपको? मेरा मतलब है जब से मैंने उसे देखा है ना, मेरा जहन इसी में उलझा हुआ है। आप बताइए ना आपको क्या हुआ था? इसके साथ गुर्बत के लम्हे गुजारने के बाद वो काफ़ी पर एतमाद हो गई थी। उसे नोट किया था वो पुरसुकून होकर उससे बात कर रही थी। शायद उसे यकीन आ चुका था कि वो इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता, बल्कि उसके साथ अपना घर बसाना चाहता है।
ये जब मैं पंद्रह साल का था तब हुआ था मेरे साथ एक हादसा। इसके बाद दूसरी बार, तीसरी बार। ये ज़ख्म काफ़ी पुराना है। इस ज़ख्म को 21 दफ़ा नासूर बनाने की कोशिश की गई थी। खैर, कुछ ज़ख्म सारी ज़िंदगी का निशान छोड़ देते हैं। बस समझ लो ये ऐसा ही एक निशान है जिसकी मेरी ज़िंदगी में कोई अहमियत नहीं है, लेकिन फिर भी ये दाग हमेशा मेरे साथ रहेगा। वो नॉर्मली उसे जवाब दे रहा था, जबकि वो अपने बाजू से कमीज़ हटाती कोहनी के पास कुछ तलाश कर रही थी। उसके अंदाज पर वो मोहतजिस हुआ था। वो क्या कर रही थी वो समझ ना पाया। जब उसने कोहनी के करीब एक छोटे से निशान पर उंगली रख कर उसके सामने किया। मुझे भी लगा था, मैं बचपन में गिर गई थी ना, तो ये मुझे भी लगी थी, मेरा भी निशान नहीं गया। इसे बड़ी मुश्किल से वो छोटा सा निशान निकाल कर उसे दिखाया था, जिसे बेइख्तियारी उसने अपने लबों से चुमा था। इसकी हरकत इतनी बेसाख्ता थी कि maram घबरा कर कमीज़ नीचे कर गई। कुछ निशान कभी नहीं जाते, और घबरा कर थोड़ा फासला बनाते हुए बोली, जब वो इसकी कमर के में हाथ डालता उसे अपने करीब खींच चुका था। हाँ, कुछ निशान सारी ज़िंदगी साथ रहते हैं, लेकिन उनकी अहमियत नहीं होती। दर्द ख़त्म हो जाता है, मंज़र हट जाता है, बस निशान छूट जाते हैं। तुम्हें कैसी लगी थी? ये मेरा मतलब है कैसे गिरी थी वो? जैसे उसे बातों में उलझा रहा था। मैं छत से गिर गई थी बस, और कुछ भी याद नहीं मुझे। आप बताएं ना, आपको कैसे? तुम्हें डब्लू कैसा लगा? वो अचानक बात बदल गया। अच्छा, बहुत अच्छा है, बस मुझे बहुत डर लगता है ना जानवरों से। लेकिन तुम तो कह रही थी कि तुम्हें जानवर पसंद है। वो इसे उसकी बात याद करवाने लगा। पसंद है मगर छोटे छोटे, इतना बड़ा जानवर जो मुझसे भी बड़ा हो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं। नहीं, मेरा मतलब वो अच्छा है, लेकिन बहुत बड़ा भी तो है ना। इसके साथ दोस्ती आहिस्ता आहिस्ता होगी। मैं कोशिश करूँगी कि हम दोस्त बन जाएं। वो जैसे उसे लारे लगा रही थी। इसके अंदाज से वो साफ समझ चुका था वो कभी भी डब्लू के पास खुद से नहीं जाने वाली। लेकिन कोई बात नहीं, डब्लू खुद ही उसे अपने करीब ले आएगा, वो ये बात जानता था। हाँ ठीक है, तुम डब्लू की अच्छी दोस्त बन सकती हो। खैर तुम गाती बहुत अच्छा हो, वो इसकी तरफ देखते हुए बोला, जबकि वह हैरत से उसे देखने लगी। मैंने कब गाना सुनाया आपको? मैं तो गाती ही नहीं हूँ, वो परेशानी से कहने लगी थी, जबकि वो दिलकशी से मुस्कुरा दिया। एक लम्हे के लिए वो इसकी मुस्कुराहट में खो सी गई थी। वो समझ नहीं पाई थी कि इसने कब उसे गाते हुए सुना था, वो तो गाती भी नहीं। तुम बहुत अच्छा गाती हो, मैं जानता हूँ। मैंने तुम्हारे लिए साथ वाले कमरे में एक पियानो रखवाया है, बहुत पहले जब मैंने ये घर बनवाया था। तुम कोशिश करना, मुझे यकीन है तुम बहुत अच्छी तरह से प्ले कर पाओगी। वो बोले जा रहा था, जबकि वह हैरानगी से उसे सुन रही थी। उसे कैसे पता था उसे पियानो बजाने का बहुत शौक है? इसे आखिरी दफ़ा एक फंक्शन मीना बाज़ार में गाना गाया था। उस फंक्शन में इस स्कूल की बच्चियों को शामिल किया गया था क्योंकि वो अच्छी परफॉर्मेंस करती थी। लेकिन ये बात तो इसने कभी यावर से भी शेयर नहीं की थी, तो ये शख्स कैसे जानता था? आपको कैसे पता कि मैं पियानो बजाना जानती हूँ? वह हैरानगी से उसकी तरफ देख रही थी, जबकि इसकी मुस्कुराहट अब भी बरकरार थी।
जिनसे मोहब्बत की जाती है, उनके बारे में सब कुछ जान लेना चाहिए। बस मैंने भी तुम्हारे बारे में सब कुछ जान लिया है, अब तुम्हें आराम करना चाहिए। इससे पहले कि मेरी नीयत बदल जाए और मैं दिन की तरह रात की नींद भी तुम पर हराम कर दूँ, तुम्हें आराम की ज़रूरत है। इसके बालों को आहिस्ता से अपने हाथों से पीछे हटाता वो इसके माथे पर अपनी मोहब्बत की मीठी सी महर लगा गया था। हाँ, मुझे बहुत ज़ोर की नींद आ रही है, मैं सो जाती हूँ, लेकिन आप इन दोनों को बाहर निकाल दीजिएगा। थोड़ी देर के बाद बेचारे डर जाएंगे। मैं उन्हें डराना नहीं चाहती, बस थोड़ा सा बदला लेना चाहती थी। वो बहुत शरारती थी, kaizan ने अंदाज़ा लगाया था, जबकि वो अपनी बात मुकम्मल करती बेड पर जाकर लेट गई थी। नींद में वो कब उतरी उसे खुद भी पता ना चला। हाँ, लेकिन वो ये जानना चाहती थी कि वो कैसे जानता था कि उसे पियानो बजाने का शौक़ है या फिर वो कभी गाया करती थी। एक आदमी भागता हुआ घर के अंदर दाखिल हुआ था। पहले वो अंदर की तरफ गया, फिर मुलाजिम ने बाहर की तरफ इशारा किया। इस चीते को देखकर वो एक लम्हे के लिए घबरा गया था, लेकिन फिर रुका नहीं बल्कि तेज़ी से पिंजरे के पास आया था, जहाँ वो नीचे ज़मीन पर बिस्तर बिछाए दोनों बैठे हुए बातों में मसरूफ़ थे। सुन, तेरी तो सुनता है ना डब्लू, इसको बोल के रात को जब हम सो जाएंगे तब इस तरफ हरगिज़ ना आए, वरना अच्छा नहीं होगा उसके लिए। rafeel ने थोड़ा सा रौब जमाया था जब इसने गर्रा कर उसकी तरफ देखा। rafeel की सांसें अटकने लगी थी। डब्लू यार, मैं तो बस मजाक कर रहा हूँ, फ्रेंडली जोक, तू गुस्सा क्यों हो रहा है यार? वो घबरा कर बोला, क्योंकि उसे अपना रूम हमारे साथ शेयर नहीं करना था, लेकिन उसे करना पड़ रहा है, उसे अच्छा नहीं लग रहा। लेकिन बेटा, ये तेरी मम्मी की फरमाइश थी, हमने कोई शौक से तेरे कमरे में अपने बिस्तर नहीं बिछाए। अब अगर तू चाहता है कि तेरी मम्मी तुझसे खुश रहे तो एक कोने पर जाकर बैठ, वहीं बैठा रहे और हमें भी सुकून का सांस लेने दे। rasal ने उसे कहते हुए सामने उसे भा-, भागते लड़की की तरफ देखा जो इनकी तरफ आ रहा था। घबराओ मत, पिंजरा बंद है। इसने जैसे ही डब्लू को उठकर खड़े होते देखा वो पीछे ही रुक गया। जब rasal ने उसे बेफिक्र किया, वो गहरा सांस लेते हुए इसके पास आया और मोबाइल में मौजूद वीडियो इसके सामने प्ले कर दी। ये तो वही लड़की है जो पिछले एक हफ्ते से kaizan का पता ढूंढ रही थी। वह हैरानगी से इस वीडियो में मौजूद इस लड़की को देखने लगा था। हाँ, लेकिन ये पिछले एक हफ्ते से नहीं बल्कि एक महीने से kaizan के बारे में पता कर रही थी, लेकिन हमें देर से पता चला। इसने बताया था ये लड़की पिछले एक महीने से kaizan को हर तरफ ढूंढ रही थी। पहले जगह जगह ये पुलिस स्टेशंस के धक्के खाती रही, फिर उसे पता चला कि kaizan काज़मी नाम का एक गैंगस्टर है जो ऐसे कामों को जड़ से मिटाने की कोशिश कर रहा है। आप सब लोगों की इस पर नज़र थी। ये kaizan से मिलना चाहती थी, उसे कुछ बताना चाहती थी कि उसके साथ क्या जुल्म हुआ है। अपने आखिरी वक्त में खुदकुशी करने से पहले उसने एक ख़त अपने फ़ोन के पीछे मौजूद फ़ोन केस में रखा था जो इसने kaizan के नाम लिखा है। इसने एक कागज़ उसकी तरफ बढ़ाया। इस कागज़ को थामते हुए इसने पिंजरे का दरवाज़ा बाहर से खोलने का इशारा किया।
और एक लम्हे के लिए वो घबराया, क्योंकि पास खड़ा वो खूनख्वार चीता उसकी तरफ देख रहा था। डोंट वरी, वो तुम्हें कुछ नहीं कहेगा। दरवाज़ा खोलो, मुझे kaizan से मिलना है। वो इसकी तरफ देखते हुए बोला तो इसने अगले ही लम्हे दरवाज़ा खोला था। तुम मेरे साथ चलो और मुझे इस चीज़ की तफसील बताओ। तुम जाकर kaizan को उस लड़की के बारे में बताओ। rafeel उस लड़के को अपने साथ आने का इशारा करता rasal को अंदर की तरफ भेज चुका था। वो गहरी नींद सो रही थी, जबकि वो इसके पास लेटा इसके चेहरे के एक एक नक्श में खोया हुआ था। वो गहरी नींद में उतर चुकी थी, शायद उसे उसने बहुत सताया था। पहले जाने कितनी ही देर यूं ही उसके नकोश में खोया रहता जब दरवाजे पर दस्तक हुई। उसके दरवाजे पर सिवाय rasal या rafeel के दस्तक देने की जुर्रत और कोई नहीं करता था, और अगर वो पिंजरे से उसकी इजाज़त किए बगैर निकले हैं तो मतलब साफ था कि कोई बड़ी बात है। इसके माथे को चूमते हुए वो इसके करीब से उठकर दरवाजे तक आया, जहां बाहर rasal ही खड़ा था। खैरियत? इसने पूछा। खैरियत नहीं है, तुम शर्ट पहन कर आओ मीटिंग रूम में। वो बस इतना कहकर पलट गया, जबकि kaizan कमरे के अंदर आता शर्ट पहनकर कमरे से बाहर निकला। जब अचानक ही वो आंखें खोलकर दरवाजे की तरफ देखने लगी। जब वो इसके करीब से उठकर दरवाज़ा खोलने लगा था तभी उसकी आंख खुल गई थी। इतनी रात गए वो कहाँ गया था और मीटिंग रूम कहाँ था? वो तेज़ी से उठी थी। लड़की का नाम अंजुम था और लड़का वकार। दोनों की लव मैरिज थी। आठ महीने से लड़ झगड़ कर अपने घर वालों को शादी के लिए मना रहे थे और फिर फाइनली उनकी शादी हो गई। शादी के बाद वो इसे मिस्र लेकर आया था घूमने के लिए। या मिस्र के होटल के अंदर कैमरे लगाए गए थे, जहां बहुत सारे कपल्स की वीडियो थी। इन्हें ब्लैकमेल किया जाता था। ब्लैकमेल की इंतहा सिर्फ पैसों तक नहीं, बल्कि लड़कियों को ज़बरदस्ती और भी काम करने पर मजबूर किया जाता था। इन्हीं में से ये एक लड़का वकार भी था। इन दोनों का एमएमएस बनाया गया था इन्हें ब्लैकमेल करने के लिए, लेकिन उस लड़के ने ब्लैकमेल होने के बजाय वो वीडियो पुलिस स्टेशन में पहुंचाकर उस होटल का पर्दाफाश करने की कोशिश की थी। यहाँ तक कि होटल की इंतज़ामिया पर बहुत बड़ा केस भी चल रहा था दो महीने से, लेकिन इन लोगों ने बेदर्दी से उस आदमी को कत्ल कर दिया। एक महीने तक उस लड़की को कैद करके अलग-अलग तरीकों से टॉर्चर करते रहे। तकरीबन एक महीने पहले ये लड़की वहां से भागकर पुलिस स्टेशन पहुंची थी, लेकिन पुलिस वालों ने इसका कोई खास साथ नहीं दिया। इसके पास सिवाय एक मोबाइल फ़ोन के और कुछ भी नहीं था। इससे पहले जो केस हम लोग हल कर रहे थे, इसमें बिजी होने की वजह से हमने उस लड़की को इग्नोर कर दिया था, क्योंकि हमें लगता था ये लड़की किसी गैंग का हिस्सा है और हमें डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश कर रही है। लेकिन कुछ दिन पहले ये लड़की दोबारा इन लोगों के हाथ लग गई थी। इसके साथ दोबारा यही सब कुछ होता रहा और अब ये लड़की इनके काम की नहीं रही तो उन्होंने उसे छोड़ दिया, क्योंकि इन्हें यकीन आ चुका था कि अब ये लड़की इन लोगों का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। लेकिन अफसोस कि आज ये लड़की सुबह डूब कर मर गई है। इसने खुदकुशी कर ली है और मरने से पहले इसने तुम्हारे नाम एक ख़त लिखा है और इस ख़त में काफ़ी अजीब तरह की बातें लिखी हैं तुम्हारे खिलाफ। वो कुछ अटकते हुए बोला तो kaizan ने एक नज़र उसे देखा और लड़की उसे जानती ही कहाँ थी जो इसके खिलाफ कुछ उल्टा सीधा लिखेगी। ऐसा क्या लिखा है इस खत में? वो इस खत की तरफ हाथ बढ़ाते हुए बोला था।
kaizan उस ख़त में लिखा है कि उस लड़की के कातिल तुम हो। उस ख़त में लिखा है कि उनतीस दिन तक ये लड़की इन लोगों की कैद में रही है और इस दौरान उसके साथ नब्बे से ज़्यादा दफ़ा रेप हुआ है और ये तुम्हारी वजह से हुआ है। उस लड़की का कहना है कि वो अपने शौहर को इंसाफ दिलाना चाहती थी, वह हर उस लड़की को इंसाफ दिलाना चाहती थी जिसके साथ ये जुल्म हुआ है, लेकिन तुमने ये जानने के बावजूद भी कि ये लड़की तुमसे मिलना चाहती है, तुम उससे नहीं मिले। इसीलिए उस लड़की का कहना है कि खुदकुशी जैसा हराम कदम उठाने पर तुमने उसे मजबूर किया है। इस फ़ोन में 93 वीडियोस हैं और इस हर वीडियो में उस लड़की के साथ ज़्यादती की गई है। अलग अलग इंसान ने उस लड़की को नोचा है और इसका कहना है कि उसके साथ होने वाली हर ज़्यादती का गुनहगार तुम हो। इसका कहना है कि तुम दुनिया वालों को इंसाफ दिलाते हो, लोगों के लिए मसीहा बनते हो, लेकिन इसके लिए इसके कातिल तुम ही हो, उसके गुनहगार तुम हो। वो बोले जा रहा था जब अचानक उसने उसके हाथ से वो कागज़ छीन कर उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए। इस लड़की ने कहा है कि जब जब इसके साथ जुल्म हुआ है, इसके दिल से तुम्हारे लिए बद्दुआ निकली है। क्या बकवास है ये, मैं भला ये इन सब चीज़ों का ज़िम्मेदार कैसे हुआ? मैं तो इस बारे में जानता भी नहीं था। वो तड़प ही तो उठा था खुद पर लगने वाले इस संगीन इल्ज़ाम पर। यकीनन ये लड़की अगर उसके सामने उसे ये सब कुछ कहती तो वो लम्हों में उसे ख़त्म कर देता, वो निस्त वो नाबूद कर देता। जो इसकी ज़ात पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा रही थी, इसकी ज़ात को कूड़े लगा रही थी। इस लड़की का कहना है कि अगर तुम एक दफ़ा उससे मिल लेते, उसकी बात सुन लेते तो शायद उसके साथ ये सब कुछ ना होता, शायद वो झेल जाती, ज़िंदगी की तरफ लौट आती, अपने शौहर को इंसाफ दिला पाती, इन लड़कियों को इंसाफ दिला पाती जो इन सब चीज़ों का शिकार होकर अपनी ज़िंदगी गंवा बैठी है। उस ख़त में लिखा था कि वो लड़की तब तक तुम्हें नहीं बख्शेगी जब तक उस होटल में मौजूद हर उस लड़की को इंसाफ नहीं मिल जाता जिनके साथ इन दरिंदों ने ऐसा सुलूक किया है। वो चाहती है कि तुम इस गैंग को इबरतनाक अंजाम तक पहुंचाओ। वो बोले जा रहा था जबकि kaizan खामोशी से सुन रहा था। जब उसे महसूस हुआ कि दरवाजे के बाहर कोई है, नाजुक से पैरों का साया देखकर वो समझ चुका था कि दरवाजे के बाहर कौन है। हम इस बारे में सुबह बात करते हैं, वो कहकर उन्हें जाने का इशारा कर चुका था, जबकि खुद उलझा हुआ था। इसका दिल अजीब सा हो रहा था, खुद को ही आईने में देखने का दिल नहीं कर रहा था। उसे अपने ही आप से उलझन हो रही थी, उसे अपना आप मुजरिम सा लग रहा था। वो नहीं जानता था इस लड़की के बारे में कुछ भी, उसे नहीं पता था कि कोई लड़की है जो इसे ढूंढ रही है या कोई लड़की है जिसे उसकी मदद की ज़रूरत है। शायद किसी एक इंसान के मर जाने से उसे फ़र्क नहीं पड़ता था, लेकिन यहाँ कोई एक इंसान नहीं बल्कि पूरी इंसानियत मरी थी और वो चुप नहीं बैठ सकता था। वो कमरे में आया तो वो बिल्कुल उसी तरह से सो रही थी जिस तरह से वो इसे छोड़ कर गया था। वो कुछ भी बोले बिना आकर उसके साथ बेड पर लेट गया था। इससे महसूस कर लिया था वो जाग रही है, लेकिन इसने इस बात को ज़्यादा अहमियत नहीं दी थी। इस वक्त उसका जहन और बहुत सारी चीज़ों में उलझा हुआ था। इसके जहन में बहुत सारी चीज़ें चल रही थी, जिम्मेदारी, इंसाफ, गुनहगार। लफ्ज़ गुनहगार पर वो एक आग एक दफ़ा फिर से सोचों में डूबने लगा था। क्या वो सचमुच में उस लड़की का गुनहगार था? उसका जहन एक बार फिर से इन लफ्ज़ों में गौर करने लगा था। इसे गुनहगार कहा गया था, उसे कातिल कहा गया था। वो किसी का गुनहगार बन गया था। वो नहीं बर्दाश्त कर सकता था खुद पर इतना बड़ा इल्ज़ाम। इसे अपना सर पर हाथ रखते हुए छत को घूरा था। आपके सर में दर्द हो रहा है, मैं दबा दूँ आपका सर? उसे एहसास ना हुआ कब वो इसे देख रही थी। इसने एक नज़र उसे देखा, जबकि वो अपना नाजुक सा हाथ इसके सर पर रख चुकी थी। आप बहुत ज़्यादा काम करते हैं ना, शायद इसीलिए आपको थकावट हो जाती है। इतना ज़्यादा काम ना करें। वैसे ऐसा कौन सा ज़रूरी काम था जो आपको इतनी रात जा बाहर जाना पड़ा? मेरा मतलब है काम करने की कोई वक्त होता है, कुछ ज़रूरी था क्या? इसका अंदाज़ तफ्तीशाना था। इसकी बातों पर kaizan को हंसी आई थी। जिस अंदाज में तुम जासूसी कर रही हो ना, मेरी जगह कोई और होता तो तुम पकड़ी जाती। आइंदा जब जासूसी करने लगो तो दरवाजे के बिल्कुल सामने मत रुकना, साइड पर रुकना। चलो अब सो जाओ। वो एक झटके से उसे खींचकर अपने ऊपर गिरा चुका था, जबकि वो कहना चाहती थी कि वो जासूसी नहीं कर रही थी, लेकिन फिर ये सोचकर नहीं कहा कि वो पहले ही जान चुका है उसके बारे में। वो सच में बहुत ख़राब जासूसन थी। एक तो वो पता भी कहाँ कुछ नहीं कर पाती थी और ऊपर से इतनी रात को इसने अपनी नींद भी ख़राब की थी और तीसरी वो पकड़ी भी गई थी। इसके सीने पर सर रखते हुए इसने आहिस्ता से अपनी आंखें बंद कर ली थी। लाश की हालत तो बहुत ज़्यादा ख़राब है। सुनने में आया है कि उस लड़की का ताल्लुक़ पाकिस्तान से था। काफ़ी पढ़ी लिखी फैमिली की थी। लव मैरिज की थी उसने और दो महीने पहले ही यहाँ एक होटल में दोनों हस्बैंड वाइफ आए थे। इसके शौहर की लाश तो एक डेढ़ महीना पहले ही मिल गई थी। ये लड़की एक डेढ़ महीना पहले ही पुलिस स्टेशन आई थी किसी रिपोर्ट के सिलसिले में और उस सुनने में आया है कि एक होटल पर इसने केस भी करवा के रखा था। पता नहीं इसे खुदकुशी क्यों की है। खैर, उसकी लाश को पाकिस्तान भिजवा दो। आईजी साहब नाक पर कपड़ा रखते हुए बोल रहे थे, जबकि यावर इनके साथ ही उस जगह आया था जहां पानी से एक गली सड़ी लाश निकाली गई थी। सर, पहले इसका पोस्टमार्टम करवाना चाहिए ताकि पता तो चले कि उसे। अरे यार, पाकिस्तान से आई थी लड़की, यहाँ इसका कोई सिलसिला नहीं है, जाने दो। जिस होटल पर केस करवाया है कोई मामूली सा होटल नहीं है, ज़रूरत नहीं है किसी ऐसी वैसे चक्कर में पड़ने की। बस लाश को इसके रिश्तेदारों को तक पहुँचा दो, यही बहुत है। आईजी साहब बात ख़त्म करके आगे बढ़ गए, जबकि वो कितनी ही देर उस लाश को देखता रहा। सर, परसों सुबह से ये लड़की गायब है और परसों सुबह से ही यहाँ पर एक काम करने वाला मुलाजिम भी गायब है। एक ऑफिसर ने उसके पास आकर कहा, जबकि इसने ज़्यादा ध्यान ना देते हुए हाँ में सर हिलाया था। हमने वो सारी वीडियोस चेक की है तो इस लड़की के साथ ज़्यादती करने वाले सत्रह लोग थे जिन लोगों ने बार बार इसको टारगेट किया है।
इसे ही नहीं, बल्कि ऐसी कई लड़कियों की वीडियोस इन लोगों ने बना कर रखी हुई थी, ताकि वक्त आने पर इन्हें ब्लैकमेल कर सके। आज तक किसी ने में हिम्मत नहीं थी कि उस होटल के खिलाफ आवाज़ उठाने की। ये पहली लड़की थी जो इन पर केस कर रही थी। इसकी आवाज़ दबाने के लिए इन लोगों ने उसके साथ रेप करके उसी के फ़ोन में इसकी वीडियोस को सेव कर लिया था और फिर उसी के फ़ोन से वो वीडियोस बार बार उसके रिश्तेदारों के नंबर पर सेंड हो रही थी। यहाँ तक कि उसके भाई और बाप के नंबर पर नंबर पर हर तरह के फहाश वीडियोस सेंड हुई थी और वो लोग इस लड़की से रिश्ता तक ख़त्म कर चुके थे। उसे ब्लॉक करने पर इन लोगों ने अलग अलग नंबरों से इन लोगों को नंबर पर वीडियो सेंड की। ये जानने के बावजूद भी कि यहाँ मिस्र में उनकी बेटी के साथ क्या क्या हो रहा है। वो लोग खामोश थे, मजबूर थे। वो शायद उसे जीते जी मार चुके थे क्योंकि वो जानते थे कि जिस दिलदल में उनकी बेटी जा चुकी है, वहाँ से शायद कभी वापस नहीं निकल सकती। इन लोगों को इंतहाई गलीज मैसेज किए गए थे। अगर ये कहा जाए कि इन्हें जीते जी कत्ल किया गया तो ये गलत नहीं होगा। rasal उसके पास बैठा उसे सारी इन्फॉर्मेशन दे रहा था। अगर हम ये सारी वीडियोस पुलिस में दे दे तो मुमकिन है कि ये केस बड़े पैमाने पर खुल जाए और इस लड़की के साथ और बहुत सारी लड़कियों को इंसाफ मिल जाए। नहीं, कानून क्या करेगा? ज़्यादा से ज़्यादा सात साल की सज़ा सुना देगा, ज़्यादा से ज़्यादा उम्र कैद सुना देगा। पैसे वाले लोग हैं, जब चाहे जेल से बाहर आ जाएंगे। इन्हें उनके अंजाम तक kaizan काज़मी पहुंचाएगा और kaizan काज़मी की अदालत में इन लोगों की सज़ा सिर्फ मौत है। ये एक एक आदमी मुझे चाहिए। इन सब लोगों को इनके अंजाम तक पहुंचाकर मैं अपनी ज़ात से वो इल्ज़ाम उतार दूंगा जो वो अंजुम राजपूत मेरे सर पर लगा कर गई है। वो अपनी बात मुकम्मल करता उठकर जा चुका था, जबकि rasal एक दफ़ा फिर से एक नेक काम पर लग गया था। उसकी आंख खुली तो वो रूम में अकेली थी। kaizan कहाँ गया था उसे अंदाज़ा नहीं था, लेकिन सुबह फजर के वक्त वो सो रहा था उसके साथ ही। ये गैंगस्टर जी कहाँ हैं? शायद बाहर होंगे। वो सोचकर बेड से उठी थी। वो जल्दी से उठकर फ्रेश होती अलमारी में अपने कपड़े देखने लगी थी। बहुत बड़ा ना सही, लेकिन एक छोटा सा ड्रेसिंग रूम था जिसमें बेशुमार कपड़े एक लाइन में लगे हुए थे। वो इनमें से कपड़े पसंद करती अपने लिए एक और खूबसूरत से जोड़े का इंतखाब कर चुकी थी। वो इसे बता चुका था कि ये सब कुछ उसी का है तो वो कुछ भी पहन सकती थी। सोचकर उसने अपने लिए आज की मुनासिबत से नीले रंग के जोड़े का इंतखाब किया था। ये कपड़े भी बहुत खूबसूरत थे और सबसे अहम बात तो ये थी कि वो इन कपड़ों में बहुत रिलैक्स थी। अपने बालों को ठीक से कंघी करते हुए इसने सर पर दुपट्टा लिया और दरवाज़ा खोलते हुए उसने बाहर की जानिब झांका था। देखा तो बाहर कोई भी नहीं था। हाँ, लेकिन दरवाजे के पास एक लड़का खड़ा था। वो जब से उस घर में आई थी इस लड़के को यहीं खड़े देखा था। यकीनन वो घर के अंदर के ज़रूरी काम निपटाता था। इसे बाहर आते हुए उसे सलाम किया, जिसका जवाब इसने निहायत एहतराम से दिया था। मैम आप नाश्ता कर लें, सर थोड़ी देर के लिए किसी ज़रूरी काम के सिलसिले से बाहर गए हैं, इन्हें वापस आने में थोड़ा सा वक्त लग जाएगा। वो इसे टेबल की तरफ चलने का इशारा करते हुए मुअद्दबाना अंदाज में बोला, मैं थोड़ी देर के बाद नाश्ता करूंगी, आप मुझे बस ये बताएं, वो जानवर, मेरा मतलब है कि मिस्टर डब्ल्यू अपने पिंजरे में बंद है ना? इसका इरादा बाहर जाने का था, लेकिन इससे पहले उसे डब्ल्यू के बारे में जानना था। जी मैम, डब्ल्यू अपने पिंजरे में है। क्या आप उससे मिलना चाहती है? वो इसकी तरफ देखते बि, देखे बिना बोला था। उसे नोट किया था, वो इसकी तरफ देख कर बात नहीं कर रहा था, बल्कि उसकी निगाहें ज़मीन की तरफ झुकी हुई थी। मेरा क्या दिमाग ख़राब है जो मैं इससे मिलना चाहूँगी? मुझे बाहर जाना है, लेकिन मिस्टर डब्ल्यू से मुझे बहुत ज़्यादा डर लगता है। अगर मैं बाहर जाऊँगी तो क्या वो मुझे? नहीं मैम, डब्ल्यू आपको किसी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुँचाएगा, आप रिलैक्स होकर बाहर जा सकती है। वो इसे बेफिक्र करते हुए इसकी बात काट कर बोला था। पक्की बात है ना? इसे यकीन दिलाने के लिए पूछा तो इसने सिर्फ हाँ में सर हिलाकर उसे यकीन दिलाया था। Thank you. वो बस इतना कहकर बाहर की तरफ निकली थी। पहली नज़र बगीचे की तरफ गई, लेकिन यहाँ अफसोस ही अफसोस था क्योंकि बगीचे के नाम पर अब वहाँ सिर्फ मिट्टी थी। फिर याद आया कल ही तो डब्ल्यू साहब ने उसे फूल देने की खातिर सारे बाग का सत्यानाश किया था। इसने गुस्से भरी निगाह पिंजरे में मौजूद मौजूद उस पर डाली थी जो उसे देखकर उठ खड़ा हो गया था। गंदा बच्चा, वो मुंह बनाकर बोली। फिर एहसास हुआ कि वो बच्चा ही नहीं, वो तो सबका बाप है यहाँ पर। लेकिन फिर याद आया कि वो हर बात को समझता है। kaizan की तो हर बात पर किस तरह से गर्दन हिला हिला कर पाँव चाट चाट कर जवाब देता है। अगर इसकी किसी बात को समझ गया तो वो इसे खा ही जाएगा। और वैसे भी ये पिंजरा तोड़ना इतने बड़े जानवर के लिए कौन सा कोई बहुत बड़ी बात थी। ये ना हो कि उसके साथ दुश्मनी लगाकर वो इसे नाराज़गी में ही उसे खा जाए। इसने हल्का सा हाथ उठाकर बड़ी मासूमियत से उसे हाय किया था, जिसका जवाब इसने पिंजरे के अंदर ही गोल गोल घूमकर उसे दिया था, जबकि इसे यूं घूमते देख वो अगले ही लम्हे वापस अंदर भाग गई थी। सत्रह के लोगों की लिस्ट निकाली है जिन लोगों ने इस सत्रह लड़की के साथ ज़्यादती की है। लेकिन ये सब सिर्फ यहाँ पर ख़त्म नहीं हो रहा kaizan, इनका बहुत बड़ा गैंग है और ये काम इस सिर्फ इसी होटल में नहीं बल्कि अलग अलग मुल्कों के अलग अलग शहरों में अलग अलग होटलों में हो रहा है। सबसे बड़ी तादाद तो तुर्की में है इस काम की, और इन सब कामों के पीछे बस एक ही नाम है, मज़हर पाशा। मज़हर पाशा नाम का आदमी है जो इन सब का मास्टर माइंड है। ये सब कुछ इसी का किया गया है, ये सब कुछ वही करता है। इन सब कामों के पीछे बार बार बस एक ही नाम आ रहा है। तुर्की में उस आदमी का बहुत बोलबाला है। दो शादियां कर रखी है उसने, लेकिन औलाद सिर्फ एक ही में से है और वो भी पंद्रह साल की एक लड़की है। बाकी सफ़ीना बाई नाम की एक तवायफ भी है जिसके साथ ये वक्त गुजारना काफ़ी ज़्यादा पसंद करता है। वो आज या कल की नहीं बल्कि दस साल से उसकी गर्लफ्रेंड है और इसकी दोनों बीवियां भी इसके बारे में सब कुछ जानती हैं। बाकी जिन लड़कियों को ब्लैकमेल करके ये सारे काम करवाता है, इसका काम यही तक महदूद नहीं है, बल्कि जो लड़की इन्हें ज़्यादा पसंद आ जाती है उसे ये आगे बेच भी देते हैं।
और अंजुम भी इन्हीं में से एक थी जो इन्हें हद से ज़्यादा पसंद आ गई थी। वो अपने पार्टनर्स को खुश करने के लिए इन्हीं लड़कियों में से खूबसूरत से खूबसूरत लड़की का इंतखाब करता था और अंजुम का इंतखाब भी इन्हीं में से था। वो लोग अंजुम को आगे पहुंचाने के बारे में सोच रहे थे, लेकिन अंजुम ने खुद के लिए स्टेप उठाने का फैसला किया था। इसके शौहर का कत्ल इसकी आंखों के सामने हुआ था और इस बात की गवाही उसे थाने में जाकर हर इंसान को दी थी, लेकिन किसी ने भी उसकी बात पर यकीन नहीं किया, क्योंकि ये कोई आम होटल नहीं था। ये एक बहुत बड़ा होटल है जिस पर बहुत बड़े पैमाने पर ये सारे गलत काम हो रहे हैं और इसी होटल से बहुत सारे नाम अलग-अलग कंट्रीज़ में अलग-अलग होल्डर्स के साथ जुड़ रहे हैं, जिनकी तफसील मैंने ये तुम्हारे सामने रखी है। वो एक कागज़ उसके सामने रखते हुए बोल रहा था, जबकि kaizan वो कागज़ तफसील से चेक कर रहा था। उसे एक एक चीज़ समझ आ चुकी थी। अब वक्त फैसले का था। कहाँ मिलेगा ये मज़हर पाशा? वो इसकी तरफ देखते हुए सवाल करने लगा। शायद तुर्की में, क्योंकि ये तुर्की का ही रहने वाला है। अगर तुम कहो तो तुर्की के लिए तुम्हारी सीट कंफर्म करवा दूँ। इस सब के दौरान rafeel बहुत पहली दफ़ा बोला था, हाँ तुमने दो टिकट्स बुक करवाने हैं, एक मेरे लिए और एक maram के लिए। हम दोनों हनीमून पर तुर्की ही जाएंगे। और दूसरी बात, ये टिकट तुमने पंद्रह दिन बाद ही करनी है, क्योंकि इससे पहले इन सत्रह लोगों का इनके अंजाम तक पहुंचाना है। और पाशा, मुझे लगता है हमें भी वहाँ तुम्हारे साथ चलना चाहिए। ज़्यादा ना सही, लेकिन हम मज़हर पाशा की इंफॉर्मेशन निकाल सकेंगे। नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है। जितनी इन्फॉर्मेशन मुझे चाहिए थी इतनी तुम लोग निकाल चुके हो, बाकी मैं संभाल लूँगा। और जहाँ तक maram का मसला है तो इसे मैं फ़िलहाल यहाँ छोड़ कर नहीं जा सकता। मेरी बीवी की शादी हुए अभी चार दिन भी नहीं हुए और अपने शौहर के साथ रहना पसंद करेगी। वैसे वो इस वक्त क्या कर रही है? वो पेपर्स पर ध्यान देते हुए rasal की तरफ देखते हुए पूछने लगा। थोड़ी देर पहले मुलाजिम को फ़ोन किया था, वो कह रहा था कि maram जाग कर बाहर आई थी, ज़रा देर के लिए बाहर गार्डन में गई थी। डब्लू को मुस्कुरा कर बाय बाय भी किया था और फिर भाग कर अंदर आई थी। नाश्ता वो कर चुकी है और मेरे ख्याल में इस वक्त घर देख रही होगी, वो तफसील से बता रहा था, जबकि kaizan ज़रा सा मुस्कुरा कर हाँ में सर हिला गया। नहीं, वो घर नहीं देख रही बल्कि जासूसी कर रही है अपने भाई के लिए, कोई ना कोई खबर ढूंढ रही है, सारे कमरों में ताका झांकी करके कुछ इन्फॉर्मेशन ढूंढने की कोशिश कर रही है, जबकि मैं उसे साफ अल्फाज में बता चुका हूँ कि उसी कमरे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिलने वाली, बल्कि सारी इन्फॉर्मेशन पुराने घर में है। खैर फिर भी अगर वो इन्फॉर्मेशन लेना चाहती है तो लेने दो, अच्छा ही है, अपने घर का चप्पा चप्पा देख ले, वो मुस्कुरा कर बोला, जबकि rasal और rafeel उसे देख रहे थे। kaizan, अगर देखा जाए तो इस घर के अंदर भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है जो हमारे लिए नुकसानदाह साबित हो सकती है। हमें ये चीज़ इग्नोर नहीं करनी चाहिए, चाहे जो भी हो। वो यावर की बहन है, वो एक पुलिस वाले की बहन है, हमारे लिए नुकसानदाह साबित हो सकती है। वो जैसे उसे समझाने की कोशिश कर रहा था, वो मेरे लिए कभी किसी ज़माने में नुकसानदाह साबित नहीं हो सकती rasal, ये बात याद रखना। वो मेरी मोहब्बत है और मैं उसे किसी भी कीमत पर नुकसान नहीं पहुंचा सकता। वो यावर की बहन हो या किसी की भी बहन, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। मेरे लिए यावर की कोई अहमियत नहीं रखता। यावर मेरे लिए बिल्कुल एक फालतू शय की तरह है, जिसे मैं जब चाहूँ मसल सकता हूँ। अगर वो ज़िंदा है तो सिर्फ और सिर्फ मेरी maram के सदक़े में, वरना जिस तरीके से उसने हमें डिस्टर्ब करने की कोशिश की है, मैं कब का उसको गोली मार कर काम तमाम कर चुका होता। खैर छोड़ो, मैं इस टॉपिक पर बात नहीं करना चाहता। तुम लोग वो करो जो मैंने कहा है, वो लिस्ट मेरे हवाले कर दो और मज़हर पाशा के बारे में मज़ीद जितनी इन्फॉर्मेशन तुम लोगों को मिलती है मुझ तक पहुंचाते जाओ। मैं चाहता हूं कि अगले पंद्रह दिन में ये भी पता हो कि मज़हर पाशा एक मिनट में कितनी दफ़ा सांस लेता है। क्या तुम उसे मार दोगे? उसके उठने पर rasal ने सवाल किया था, जो काफ़ी बेवकूफ़ाना था। जाहिर सी बात थी वो इसे मार ही देगा, क्योंकि ऐसे लोगों को जीने का कोई हक नहीं होता। rafeel ने सोचा था जब इसे मुस्कुरा कर नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, मैं उसे मारूंगा नहीं, बल्कि मैं उसे ऐसी ज़िंदगी दूंगा जिसमें वो हर सांस के साथ अपने लिए मौत की दुआ मांगेगा, लेकिन उसे मौत नहीं आएगी। मैं उसे उसे अजियतनाक ज़िंदगी दूंगा जिससे बेहतर उसके लिए मौत होगी। मैं घर जा रहा हूँ, ज़रा देखो तो सही मेरी जासूसन क्या कर रही है। तब तक तुम लोग मेरे दिए हुए सारे काम बाकी काम निपटाओ। वो लिस्ट उठाकर वहाँ से चल दिया, जबकि वो दोनों एक दूसरे को देखकर कंधे उचका गए। उस कमरे में ज़रूर कुछ ना कुछ होगा जो भाई की मदद कर सके। वो कमरे के अंदर दाखिल होते हुए हर तरफ देख रही थी। यहाँ काफ़ी सारे कागजात थे और सबसे अहम बात ये थी कि कल रात वो rasal के साथ इसी कमरे में आया था और वो दोनों यहीं पर बातें कर रहे थे। वो कुछ कागजात चेक कर रहा था। इसने सामने टेबल पर मौजूद सारे कागजात को चेक करने की कोशिश की थी। यह अलग बात थी, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था, क्योंकि इन सारे कागजात पर अरबी में कुछ लिखा था। अरबी में कुछ भी पढ़ना इसके लिए मुश्किल नहीं था, लेकिन इसको समझना तो मुश्किल था। ये लिखा क्या था उसे कुछ भी समझ ना आया। सामने पड़े कुछ कागजात में इंग्लिश में कुछ लिखा हुआ था। गौर करने पर पता चला वो किसी बिल्डिंग के कागजात थे। अगर उस बिल्डिंग की कागजात में कुछ ज़रूरी होता तो वो यूं सामने थोड़ी ना रखता। वो कागजात वापस वहीं पर रखते हुए साइड पर बनी दराज को खोलने लगी। हर दराज में सिवाय कागजात के और कुछ नहीं था। जब उसने लेफ्ट साइड के ऊपर बना पहला दराज खोला जो पूरा ही उसके हाथ में आ गया था और उसके अंदर मौजूद रिवॉल्वर उसे कांपने पर मजबूर कर गया। अल्लाह जी, इसमें पिस्तौल है। वो कांपते हुए हाथों से वो दराज वापस मेज़ पर लगाने की कोशिश करने लगी, जो ना लगने की सूरत में उसने वहीं फेंक कर बाहर भागना बेहतर समझा। या अल्लाह, ये लोग बहुत खतरनाक है। दराज के अंदर पिस्तौल कौन रखता है? वो घबराते हुए अपने कमरे की तरफ जाने लगी थी। दराज के अंदर पिस्तौल नहीं रखी जाती तो फिर कहाँ रखी जाती है? प्लीज़ बता दो मुझे। वो सामने दीवार के साथ टेक लगाए उसी की तरफ देख रहा था। यकीनन उसकी आखिरी बात को सुन चुका था। आप गैंगस्टर जी, वो मैं पियानो वाला कमरा ढूंढ रही थी, इसे बहाना बनाया। हाँ मैं जानता हूँ मेरी जान, तुम पियानो वाला कमरा ढूंढ रही थी। सारे कमरों की जासूसी करते हुए मैं सीसीटीवी कैमरा से तुम्हें देख रहा था। इसे सामने छत की तरफ लगे कैमरे की तरफ इशारा किया। इस कैमरे से आपको सब नज़र आ रहा था कि मैं क्या कर रही थी। वो उसकी तरफ देखती बेवकूफ़ों की तरह सवाल कर रही थी। तुम सच में इतनी बेवकूफ़ हो या मेरे सामने बनने की कोशिश कर रही हो? इसका हाथ थामते हुए वो इसे सोफे पे बिठा चुका था। आपने नाश्ता किया? वो इसका सवाल इग्नोर करते हुए सवाल करने लगी। क्या तुम्हें मेरी फ़िक्र हो रही है? उसने उल्टा उसे सवाल किया था। नहीं, मुझे फ़िक्र क्यों होगी, बल्कि हाँ होगी ना, आप मेरे शौहर हैं ना, आपके खाने पीने का ख्याल रखना मेरा फ़र्ज़ है ना, बस इसीलिए पूछ रही हूँ। इसे पहले इनकार किया था, लेकिन फिर सोचा वो इसका शौहर है, वो इसके खाने पीने के बारे में पूछ सकती है, सो कबूल कर लिया। हालांकि पूछा तो इसने सिर्फ इसे बातों में उलझाने के लिए था। शुक्रिया मेरी फ़िक्र करने के लिए, मैं नाश्ता कर लिया था, लेकिन लंच तुम्हारे साथ करूँगा। क्या ख्याल है आज लंच भी कल की तरह यादगार बनाया जाए? इसकी कमर में हाथ डालते हुए वो इसे अपने करीब खींचते हुए बोला। इसके गाल अगले ही लम्हे सुर्खी से दहकने लगे। नहीं, मेरा मतलब है मुझे भूख लगी है, इसे इनकार करते हुए कहा, जबकि kaizan ज़रा सा मुस्कुराया था और फिर उसकी मुस्कुराहट कहीं खो गई। तुम बहानेबाजियाँ बहुत करती हो, वैसे इत्तेफाक से तुम्हें कल भी भूख लगी हुई थी। चलो आओ, पहले तुम्हारे लंच का इंतज़ाम करते हैं, उसके बाद तुम मेरे लंच का इंतज़ाम कर देना। इसे जो मायने अंदाज में कहते हुए मुलाजिम को इशारा किया और ख़ुद उसे लिए फ्रेश होने चला गया। तुम डब्लू से मिली थी? वो फ्रेश होकर बाहर निकलता टॉवल से अपना बाल सुखाते हुए उससे सवाल करने लगा। मैं दूर से मिली थी, मैंने उसको बाय बाय भी किया था, वो गोल गोल घूम रहा था। इसे फ़ौरन किसी तोते की तरह अपनी और डब्लू की मुलाकात उसे बताई थी। ये दूर से हाय हेलो वाला सिलसिला मुझे कुछ खास पसंद नहीं। तुम डब्लू के साथ वक्त गुजारो, वैसे भी हम पंद्रह दिन के बाद हनीमून के लिए तुर्की जा रहे हैं। मैं चाहता हूँ तब तक तुम दोनों की दोस्ती हो जाए। वो टॉवल उसके पास फेंकते हुए उसका हाथ थाम कर उसे खींचकर खड़ा कर चुका था, जबकि खुद उसके सामने बैठते हुए इसके हाथ समेत टॉवल अपने सर पर रखा। आहिस्ता आहिस्ता हो जाएगी, पंद्रह दिन तो बहुत दूर है, इसे मुस्कुरा कर कहा था, जबकि इसका इशारा समझते हुए उसने आहिस्ता आहिस्ता टॉवल से उसके बाल सुखाना शुरू कर दिए थे। तुम्हारे हाथों में सुकून है। इसके अपनी गिर्द बाहों का हिसार बनाते हुए वो इस पर अपने नज़दीक कर चुका था। वैसे गैंगस्टर जी, आपको नहीं लगता आप जो काम करते हैं ये गलत है? मेरा मतलब है अल्लाह पाक नाराज़ होता है मासूम लोगों को जान से मारने से, इन पर जुल्म करने से। हर चीज़ का हिसाब देना होगा। अल्लाह पाक के सामने क्या जवाब देंगे कि आपने ये सब कुछ क्यों किया? कब तक वो खुद पर कंट्रोल करती। उसने यहाँ उस शख्स के साथ निभा इसी वजह से तो किया था कि वो इसे राह रास्त पर ला सके, तो इसे मज़ीद इंतज़ार नहीं करना चाहिए था। उसे उस शख्स के दिल में खुदा का खौफ डालना चाहिए था ताकि वो ये गलत काम छोड़कर सही रास्ते पर आ जाए। बेबी, तुम सिर्फ अपने अमाल पर ध्यान दो, मेरे हर अमल का जवाबदा मैं खुद हूँ। मेरा खुदा सवाल मुझसे करेगा और जवाब मैं दूंगा, इसे मुस्कुराते हुए इसका हाथ थाम कर कहा था। कब्र में अज़ाब होगा, इसने डराना चाहा। तुमने मेरी कब्र में नहीं जाना डार्लिंग, तो मेरी फ़िक्र मत करो, मेरा खुदा बड़ा बेनियाज है। उसे खुद पर गिराते हुए वो बेड पर लिटाता उसे एक झटके से अपने नीचे कर चुका था। मुझे भूख लगी हुई है, उसे फ़ौरन से पहले कहा था, जबकि वो इसकी बात को कोई भी अहमियत दिए बगैर उसकी गर्दन में मुंह छुपाता जा बजा अपने लबों की महर लगा रहा था। इतनी प्यारी क्यों हो तुम, मुझे तुम पर बहुत प्यार आता है। इसके लबों को शिद्दत से चूमते हुए वो अपने दिल की बात कह रहा था, जबकि वो जो थोड़ी देर पहले उसे सही गलत की पहचान बताने में मसरूफ़ थी, इस वक्त इसकी शिद्दतों से घबराते हुए इसी की पनाहों में कैद होकर रह गई थी, जबकि वो इसका शर्माना घबराना खुद में समेटते हुए इसके बदन की रनाइया अपनी बाहों में समेटता चला जा रहा था। इसका अंदाज शिद्दत इख्तियार करता जा रहा था जब इसने अचानक ही उसके कंधे से शर्ट सरकानी चाहिए। भूख लगी है मुझे, क्या आपके साथ रहते हुए मुझे कभी दिन का खाना नसीब नहीं होगा? वो घबराते हुए अंदाज में बोली। इसने एक नज़र उसके चेहरे की तरफ देखा। जालिम हो तुम, इसने इल्ज़ाम लगाया, आपसे थोड़ा कम। इसके उठने पर वो बोली, मैं बदला लूँगा इस बात का। वो धमकी दे रहा था। आप ले सकते हैं क्योंकि आप जानते हैं मैं आपका मुकाबला नहीं कर सकती। वो अपने कपड़े ठीक करते हुए इसके पीछे ही उठी थी। तुम कर सकती हो मेरा मुकाबला, ये इतना मुश्किल नहीं है, और यकीन करो मैं हार जाऊंगा, बल्कि मैं हारना चाहता हूँ तुम्हारे लिए, हरा दो मुझे। उसका हाथ थामते हुए वो इसे अपने साथ बाहर की तरफ ले जाते हुए बोला, हरा दूंगी और ऐसा हराऊंगी कि ज़िंदगी में जीतने की ख्वाहिश ख़त्म हो जाएगी। इसने गर्दन अकड़ा कर कहा था, मैं भी ऐसा ही चाहता हूँ, बल्कि मैं मुंतज़िर हूँ ऐसी हार का जो तुम्हारे हाथों नसीब हो। वो मुस्कुरा कर कहता इसे अपने साथ बाहर ले आया था। वो जैसे ही खाना मेज़ पर लगाने लगी, rasal तेज़ी से अंदर दाखिल हुआ था। इसके हाथ पर अच्छा खासा ज़ख्म था। वो घबरा सी गई थी इसके हाथ से बहते खून को देखकर, जबकि वो सीधा अपने कमरे की तरफ जा रहा था। या अल्लाह, ये आपको क्या हो गया है बड़े वाले भैया, इतना ज़्यादा खून बह रहा है। वो भागते हुए इसके हाथ को देखने लगी थी। उसने अपना दुपट्टा इसके हाथ पर से खून साफ करने के लिए इस्तेमाल किया। अरे कुछ नहीं, वो डब्लू को बाहर निकाल रहा था तो वो दरवाज़ा लग गया। मुझे इतना बड़ा ज़ख्म नहीं है जितना तुम सोच रही हो, बस काफ़ी देर से खून बह रहा था, मैं अभी साफ़ कर लेता हूँ। इसके इतना घबराने पर rasal ने उसे समझाते हुए कहा, जबकि उसके भागकर rasal के पास जाने पर kaizan भी उठकर उसके पास आ गया था। ये आपको थोड़ा सा लग रहा है, इतना बड़ा ज़ख्म है, कम से कम ध्यान से काम करना चाहिए, इतना सारा खून ज़ाया कर दिया आपने। वो अपने दुपट्टे के साथ इसका ज़ख्म साफ करते हुए उसे डांट रही थी, जबकि rasal ने मुस्कुरा कर नफ़ी में सर हिलाया था। अरे गुड़िया, मामूली सा ज़ख्म है, ठीक हो जाएगा, तुम तुम फजूल में इतनी टेंशन ले रही हो, मैं बस अभी धो लेता हूँ और फिर बैंडेज कर लूँगा, बिल्कुल ठीक हो जाएगा, वैसे समझा रहा था। जब अचानक kaizan ने सामने लगे शीशे पर अपना हाथ दे मारा था। अचानक होने वाली आफताब पर वो दोनों घबरा कर पीछे की तरफ मुड़े, जहां वो सुरका के लिए अपना हाथ देख रहा था, जो इस वक्त खून से लथपथ था। फर्श लम्हों में खून से भर गया था। वह हैरानगी से उसे देख रही थी, जबकि rasal इसकी आंखों में उभरते जुनून को देखकर अगले ही लम्हे कमरे में कहीं गायब हो गया था।
अल्लाह, पागल तो नहीं हो गए? ये क्या कर दिया? आपका दिमाग ख़राब हो गया है। आप क्यों की आपने ऐसी हरकत? देखी कितना सारा खून बह रहा है। आपको तो rasal भाई से भी ज़्यादा चोट लगी है। मुझे अच्छा नहीं लगा maram। इसका हाथ पकड़े उसके ज़ख्म को देख रही थी। उसकी अधू अधूरी बात का मतलब ना वो समझ पाई। मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा इतना सारा खून देखकर। वो अपने दुपट्टे का दूसरा कोना इसके हाथ पर बांधने लगी थी, जहाँ से खून रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। मुझे अच्छा नहीं लगा तुम्हारा उसे छूना, इसकी फ़िक्र करना, उसके पास जाना, उसका हाथ थामना, अपने दुपट्टे से उसका खून साफ करना। वो अगले ही लम्हे इसकी गर्दन को अपने हाथों के शिकंजे में लेता उसे दीवार के साथ लगा चुका था। इसका अंदाज अजीब साइको किस्म का था। वो घबरा गई थी। मुझे बहुत बुरा लगा, बहुत बहुत ज़्यादा बुरा लगा। आज के बाद मैं तुम्हें कभी किसी की इतनी फ़िक्र करते हुए ना देखूं सिवाय kaizan काज़मी के। आई मेरी बात समझ में? वो इसकी आंखों में अपनी आंखें गाड़े इसके गले को इंतहाई शिद्दत से पकड़े हुए बोला था। उसकी सांसें रुकने लगी थी, दिल कांप रहा था, खौफ से उसकी जान जा रही थी। इसे बड़ी मुश्किल से हाँ में सर हिलाया था जब अगले ही लम्हे वो इसे अपनी बाहों में कैद कर गया। मुझे बुरा लगता है maram, तुम सिर्फ मेरी हो, तुम्हें सिर्फ मेरी परवाह करनी है, सिर्फ मेरा ख्याल करना है, तुम्हें सिर्फ मेरे पास रहना है, तुम्हें सिर्फ मेरे दर्द से सरोकार होना चाहिए, तुमने सिर्फ मेरे ज़ख्मों पर मरहम लगाना है, तुम सिर्फ मेरी हो। उसका चेहरा थामे इसे बावर करवा रहा था, जबकि maram ने घबरा कर सिर्फ हाँ में सर हिलाया था, जबकि वो इसे एक दफ़ा फिर से अपनी मजबूत बाहों के शिकंजे में कैद कर चुका था। उसका हाथ थाम कर वो इसे कमरे के अंदर ले आया था। उसके हाथ पर अभी तक उसी तरह से खून बह रहा था, जबकि maram को इसके करीब जाने से डर लग रहा था। वो आराम से टेबल के साथ रखे सोफे पर बैठ गया था। हाथ उसने सोफे से नीचे लटकाया हुआ था। वो बिल्कुल सामने बैठी उसे देख रही थी। इस वक्त इसके गुस्से की इंतहा क्या थी वो समझ नहीं पा रही थी। थोड़ी देर पहले इतने प्यार से पेश आने वाला इंसान उसे मौत के इतने करीब लेकर जा सकता है, इसे कभी सोचा भी नहीं था। वो काफ़ी देर आंखें बंद करके यूं ही सोफे पे बैठा रहा था। चेहरा इसने ऊपर की जानिब कर रखा था, जबकि कमरे में मौजूद दूसरे इंसान को इसने पूरी तरह से फरामोश किया हुआ था। फिर इसने ज़रा सा सीधा होकर बेड की तरफ बैठी maram को देखा था। फिर इसने अपना खून आलूदा हाथ उसके सामने किया था, जिस पर अब तक इसका दुपट्टा बंधा हुआ था, लेकिन खून तेज़ी से बह रहा था। सारे फर्श पर खून की लहरें बह रही थी। उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था वो इसे क्या कहने की कोशिश कर रहा है, लेकिन इतना तो वो समझ चुकी थी कि उसे दर्द हो रहा होगा, क्योंकि खून जिस तरह से बह रहा था दर्द ना होना नामुमकिन सी बात थी। इसे सामने टेबल पर पड़े फर्स्ट एड बॉक्स को देखा और फिर फ़ौरन उठकर उसके पास आते हुए फर्स्ट एड बॉक्स में से पट्टी और दवाई दवाई निकालने लगी। ज़रूरत की चीज़ें निकाल कर वो वापस उसके पास आते हुए उसके सामने रखे मेज़ पर रख चुकी थी, जहां अब उसने अपनी टांगें रखी हुई थी, जबकि वो बिना उसकी शक्ल देखे उसके हाथ पर से अपना दुपट्टा खोलने लगी थी, जबकि kaizan की नज़र उसके चेहरे पर थी, बल्कि उसकी आंखों से बहते आंसुओं पर थी। वो रो रही थी। यकीनन उसने उसे तकलीफ़ दी थी, शायद इसलिए वो रो रही थी या उसका खून देखकर, वजह जो भी थी, लेकिन ये आंसू उसके लिए थे, इसके लिए ये बात सुकून की थी।
मुझे खुशी है तुम्हारी आंखों में ये आंसू सिर्फ मेरे नाम के हैं और मैं चाहता हूँ कि तुम्हारे सारे जज्बात भी सिर्फ मेरे नाम के हों। तुम हंसो मेरे लिए, रो मेरे लिए, मोहब्बत करो तो मुझसे करो, नफ़रत करो तो मुझसे करो। तुम्हारे हर जज्बात मुझसे शुरू होकर मुझ पर ख़त्म हो जाने चाहिए, क्योंकि तुम पर सिर्फ मेरा हक है। वो ज़मीन पर बैठी तेज़ी से उसके हाथ पर पट्टी बांध रही थी, जबकि वो दूसरे हाथ से उसका चेहरा ऊंचा करते उसे अपने दिल की बात बता रहा था। किसका हक है तुम पर? वो उसका चेहरा अपने चेहरे के करीब करते हुए सवाल करने लगा था, जबकि maram अच्छी खासी कंफ्यूज हो गई थी। वो शायद उसके मुंह से बार बार ये सुनना चाहता था कि उस पर सिर्फ और सिर्फ वो इख्तियार रखता था। शायद वो नहीं चाहता था कि वो अपने जज्बात किसी पर भी और लुटाए। शायद वो नहीं चाहता था कि वो इसके अलावा किसी पर तरस खाए। आपका अपने जबड़े पर उसकी गिरफ्त सख्त होती महसूस करके वो फ़ौरन बोली थी, जबकि उसके जवाब पर मुस्कुराते हुए इसके चेहरे पर झुककर उसके लबों पर एक मीठी सी जसारत कर गया था। गुड गर्ल, और आइंदा मैं तुम्हारे मुंह से यही अल्फाज बार बार सुनना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ तुम्हारे मुंह पर बार बार मेरा नाम आए। क्या ऐसा मुमकिन है कि तुम मुझे गैंगस्टर जी की बजाय मेरे नाम से बुलाना शुरू कर दो? मुश्किल तो नहीं है मेरा नाम। वो इसके हाथ पर पट्टी बांध चुकी थी तो वो एक झटके में उसे खींचकर अपने करीब करता सोफे पे गिरा चुका था वो, और साथ ही इसके दोनों तरफ अपने हाथ रखते हुए इसके उठने का रास्ता बंद कर चुका था। जी ज़रूर, वो फ़ौरन बोली थी। तो बोलो, वो जैसे फरमाइश कर रहा था। क्या बोलूँ? वो बुरी तरह से घबराई हुई थी। उसका दिल ज़ोरों से धड़क रहा था। शायद इसकी थोड़ी देर पहले वाली बाहर की जाने वाली हरकत की वजह से वो इसे बहुत ज़्यादा डर गई थी। मेरा नाम बोलो मेरी जान, और क्या I love you कहोगी? मैं जानता हूँ फ़िलहाल तुम्हें मुझसे इतनी मोहब्बत नहीं हुई है। खुलेआम तो मुझसे मोहब्बत का इजहार करो। फ़िलहाल जितना कहा है उतना करो दो, मेरे लिए बाकी सब कुछ बाद में देखा जाएगा। मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे मेरे नाम से पुकारो। जी काई kaizan। इसे मुस्कुराने की कोशिश की थी, हालांकि सच तो ये था इस वक्त वो खौफ से कांप रही थी। मुस्कुराना उसके लिए बहुत मुश्किल था। हाँ kaizan, आज के बाद तुम मुझे उसी नाम से बुलाओगी। ये गैंगस्टर तो मैं दूसरों के लिए हूँ, तुम्हारे लिए तो मैं तुम्हारा शौहर हूँ ना। तो तुम्हें मुझे मेरे नाम से पुकारना चाहिए। तुम्हें भी पुकारते हुए खुशी हो और मुझे भी सुनने सुनते हुए सुकून मिले। इसके लबों को चूमते हुए वो इसकी सारी राहें फरार आहिस्ता आहिस्ता बंद कर रहा था। दर्द होगा आपको। वो जो अभी अभी उसे पट्टी बांध कर फारिग हुई थी, उसकी बेबाक हरकतों पर सहमते हुए सहमते हुए उसकी तकलीफ़ का एहसास दिलाने लगी। तुम अगर पास हो तो मुझे कोई दर्द नहीं होगा, कोई तकलीफ़ नहीं। बस तुम्हारा साथ होना मेरे लिए ज़रूरी है और तुम्हारे kaizan को कुछ नहीं चाहिए मेरी जान। इसके लबों को छूते हुए वो आहिस्ता आहिस्ता इसे पूरी तरह अपनी कैद में ले गया था, जबकि वो बेबस हो चुकी थी उसकी पनाहों में। वो उसकी बाहों में पूरी तरह से कैद हो चुकी थी, खुद को इसके हवाले कर चुकी थी।
हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? क्यों तुम हमारे साथ ये सब कुछ कर रहे हो? हम बहुत माजीज लोग हैं, हम तो जानते भी नहीं हैं कि तुम कौन हो और तुम किस बारे में बात कर रहे हो। रसल ने पांच लोगों को धोखे से यहाँ बुलवाया था ताकि उनसे बातचीत कर सके, लेकिन जब रसल ने इन लोगों को इनके काम के मुतालिक बताया तो वो सब लोग ही इनकारी थे। इनका कहना था कि वो एक अच्छे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं और कोई भी गलत काम नहीं करते, बल्कि उन पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। जहाँ तक उस लड़की की बात है तो उस लड़की ने भी इन पर सिर्फ और सिर्फ इल्ज़ाम ही लगाया था और वो अपने अंजाम तक पहुँच चुकी है। kaizan सामने कुर्सी पर बैठा इन्हें सुन रहा था, जबकि वो लोग ये तो अंदाज़ा लगा चुके थे वो किसी आम इंसान के हाथों में नहीं लगे, बल्कि कभी भी ये सामने बैठा शख्स उनकी जान ले सकता है। मैं ये नहीं पूछ रहा कि तुम लोग ये काम करते हो या नहीं करते हो, बस मुझे ये बताओ कि कितनी लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद की है तुम लोगों ने और कितनी लड़कियों को आगे पहुंचा चुके हो, और जहां पहुंचाया है वो एड्रेस भी चाहिए हमें। इनमें से कितनी लड़कियां मर चुकी है, कितनी लड़कियों को तुम लोग मारने वाले हो, इन लोगों को किस हद तक ब्लैकमेल करते हो, कितनी लड़कियों की फैमिली तक ये बात गई है। पिछले तीन साल से इस काम के दौरान तुम लोगों ने कितनी लड़कियों को बर्बाद किया है। देखो, तुम हम पर इल्ज़ाम लगाना बंद करो, हम तुम्हें पहले ही कह चुके हैं कि हमने कुछ भी नहीं किया। तुम हम पर इल्ज़ाम पर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हो। हम एक अच्छे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं और ये होटल हमने अपनी मेहनत पर बनाया है, किसी गलत काम के लिए नहीं। सिर्फ एक लड़की ने उठकर ये कह दिया कि हमने उसके साथ कोई ज़्यादती की है या होटल में उसके साथ कुछ गलत हुआ है, तो तुम हमें पकड़ कर यहाँ लेकर आए हो। पहले तुम्हें सबूत ढूंढना चाहिए था ताकि हम उन सब चीज़ों में शामिल है भी या नहीं। वो लड़की हम पर इल्ज़ाम दर इल्ज़ाम लगाए जा रही है, खुद तो मर गई लेकिन हमें आए दिन कोर्ट कचहरियों में घसीट रही है। अच्छा हुआ खुद ही मर गई, वरना मैं उसे मार। इन पांचों में से एक आदमी काफ़ी जज्बातीपन का मुजाहरा कर रहा था, जब सामने रखी रिवॉल्वर को उठाते हुए उसने उसके सीने के बीचों बीच गोली चला दी थी। उस लड़की के खिलाफ एक लफ्ज़ नहीं सुन सकता मैं। अगर तुम लोगों ने उस लड़की के खिलाफ एक भी लफ्ज़ कहा तो मौत तुम लोगों का मुकद्दर होगी। अभी वक्त है, मुझे सारी सच्चाई बता दो, क्योंकि छोड़ूंगा तो मैं तुम लोगों के बाप मज़हर पाशा को भी नहीं। लेकिन इससे पहले इस तालाब से गंदी मछलियों का खात्मा करना है, यानी तुम जैसे गंद से इस माहौल को पाक करना है। अब बेहतर होगा कि तुम लोग खुद ही बोल दो, वरना तुम लोगों को मारते हुए मुझे कोई अफसोस नहीं होगा। हाँ, लेकिन तुम लोगों को मरते हुए बहुत अजियत होगी। मौत वैसे भी तुम लोगों का मुकद्दर है, बच तो तुम लोग वैसे भी नहीं सकते। बेहतर है कि तुम अपनी मौत आसान बना दो। मैं तुम लोगों को आखिरी मौका दे रहा हूँ। वो अपनी रिवॉल्वर सामने रखते हुए इन चारों को देखकर बोला था, जो अचानक गोली चलने की वजह से उठकर खड़े हुए थे। साथ गिरने वाली लाश को देख रहे थे, जिसे रसल ने अगले ही लम्हे घसीट कर एक तरफ कर दिया था। इन सब लोगों का अंदाज़ा हो चुका था कि वो किसी बड़ी मुसीबत में फंस चुके थे। बेहतर था कि वो मन्नतें तरले करते और यहाँ उसे अपनी जान बचाकर बाहर निकल जाते, वरना सामने बैठा आदमी यकीनन इन लोगों की ज़िंदगी ख़त्म करने में ज़्यादा वक्त नहीं लगाएगा।
देखो, तुम कौन हो हम नहीं जानते, लेकिन खुदा के लिए हमें माफ़ कर दो, हमसे गलती हो गई। जब हम पांचों ने मिलकर ये होटल बनाया था तब हमें अच्छे खासे पैसों की ऑफ़र आई थी और हमने ये सोचा था कि पैसा कमाने के लिए कोई शॉर्ट रास्ता ढूंढ लेते हैं, बस इसीलिए हमने उस गलत रास्ते पर निकल गए। लेकिन मैं इन सब के साथ शामिल नहीं हूँ, मुझे माफ़ कर दो, मैं ये सब कुछ छोड़ दूंगा, बल्कि अब तो मैं कभी भी ये गलत काम नहीं करूँगा। पहले उस होटल के शेयर्स भी बेच दूंगा, मुझे उस होटल में काम ही नहीं करना, मैं पहले ही इन सब चीज़ों के ख़िलाफ़ था। इनमें से एक आदमी ने फ़ौरन ही अपना आप बदला था। अपनी जान बचाने के लिए वो सारा इल्ज़ाम साथ बैठे लोगों पर लगा रहा था, जबकि बाकी लोग भी शायद ऐसा ही कुछ करने का इरादा रखते थे। हाँ हाँ, मैं भी छोड़ दूंगा, मैं भी हर तरह की गलत काम छोड़ दूंगा, खुदा के लिए मुझे भी छोड़ दो, मैं भी उस होटल के शेयर्स बेचकर इन लोगों से अलग होकर कोई अच्छा काम शुरू कर दूंगा, लेकिन प्लीज़ मुझे जान से मत मारना, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। दूसरे आदमी ने भी फ़ौरन पहले ही वाले की बातों को अपने अल्फाज दिए थे। मैंने कहा कि ज़िंदगी में तुम लोगों के पास वैसे भी नहीं है, क्योंकि मौत तो तुम्हें तुम लोगों को दे दूंगा, लेकिन कोशिश करो ये मौत तुम्हारे लिए आसान हो जाए। अगर तुम लोग चाहते हो कि तुम लोगों को आसान मौत आए तो मैं तुम लोगों को आखिरी मौका दे रहा हूँ, सच्चाई बताओ। वो बोला ही था जब इनमें से एक आदमी ने हाथ जोड़ने चाहे, kaizan ने अगले ही लम्हे पिस्तौल उठाकर उसकी खोपड़ी के बीचों बीच गोली चलाई थी। मैंने कहा मुझे कोई फजूल बात नहीं सुननी, इतनी सी बात समझ नहीं आ रही तुम लोगों को, सच्चाई बताओ मुझे, कौन कहाँ कहाँ शामिल है तुम्हारे इस खेल में, कितनी लड़कियों को बर्बाद कर चुके हो, कितने ख़ानदान तबाह किए हैं तुम लोगों ने। तीन साल से तुम लोगों ने कितनी मासूम लड़कियों की आबरू को बेमोल किया था, कितने शादीशुदा जोड़ों को तबाह किया है, किस हद तक इन लोगों को ब्लैकमेल किया है। ये खेल शुरू तुम्हारे होटल से होता था और ख़त्म मज़हर पाशा के पास जाकर होता था। ये मत सोचना कि मैं तुम लोगों के मज़हर पाशा से अनजान हूँ, इस खेल के मास्टरमाइंड के बारे में मैं भी सब कुछ जानता हूँ। अब बेहतर यही है जो मैं कहता हूँ वो बोलना शुरू करो। इसे जैसी धमकी दी थी और इस दफ़ा इसकी धमकी काम आ गई थी। इन तीनों के बीचों बीच बैठा शख्स फ़ौरन ही अपनी ज़बान खोल चुका था। हमने किसी बड़े आदमी के घर वालों को टारगेट नहीं किया था। हमारे होटल में जो भी लोग आते थे हम सबसे पहले ये देखते थे कि वो बैकग्राउंड के हिसाब से कितने स्ट्रांग है। हम कभी अंग्रेज़ों को इस मामले में नहीं घसीटते थे, क्योंकि अंग्रेज़ों के लिए इनकी इज़्ज़त इतनी ज़्यादा अहमियत रखती ही नहीं थी कि वो खामोशी से बैठ जाते। हम ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश या श्रीलंका से आए लोगों को टारगेट करते थे, क्योंकि इज़्ज़त की खातिर ये लोग खामोश हो जाते थे। और दूसरा, ऐसे लोग जिनका ताल्लुक बड़े बड़े ख़ानदानों से नहीं होता था, ये हमारे लिए फ़ायदेमंद साबित होते थे। हम पहले इस कपल के रूम के अंदर वीडियोस बनाते थे, वो फहाश वीडियो कभी किसी के सामने ना आए, इसीलिए हम इनको ब्लैकमेल करने करते थे। लड़की अगर ज़्यादा खूबसूरत ना हो तो पैसे लेकर मामला ख़त्म हो जाते थे, लेकिन अगर लड़की ज़्यादा खूबसूरत हो और हमारे आगे क्लाइंट्स को पसंद आ जाए तो हम उसे यहाँ से भेज देते हैं। जो लोग ज़्यादा पैसे नहीं दे पाते, इनकी बीवियों के साथ हम लोग खुद कुछ क्लाइंट्स के साथ मिलकर गलत काम करते थे और फिर इन्हें आज़ाद छोड़ देते थे। इस तरह हमारे क्लाइंट्स भी खुश हो जाते थे और इन लोगों की तरफ से हम पर कोई केस भी नहीं बनता था। इस सोच के साथ ये लोग कभी भी ये चीज़ अपने ख़ानदान या किसी और तरफ जाने नहीं देंगे। हम लोग बेफिक्र होकर इनकी वीडियोस इन्हें वापस कर देते थे, लेकिन जो लोग आवाज़ उठाते थे या हमें किसी तरह से टारगेट करने की कोशिश करते थे, हम उनकी वीडियोस को साइट पर रिलीज़ कर देते थे, जिस पर लाखों के हिसाब से व्यूज़ आते थे और हमें बहुत पैसा मिलता था। अंजुम भी अपने शौहर के साथ यहाँ हनीमून के लिए आई थी। जब हमने कमरे में इसकी वीडियो बना दी, अंजुम बहुत खूबसूरत थी। इसकी वीडियो जब हमने मज़हर पाशा तक पहुँचाई तो इसका दिल इस पर आ गया और इसने यही कहा कि ये लड़की उसे उसके बिस्तर पर चाहिए। इसीलिए हमने अंजुम को ब्लैकमेल करना शुरू किया, लेकिन अंजुम का शौहर वक्कार वो वीडियो लेकर वापस पुलिस स्टेशन पहुँच गया और इसने हम पर और हमारे पूरे होटल पर केस करवा दिया, जिसका हमें बहुत नुकसान हो सकता था। इसीलिए पैसों का लेन देन करके हमने ये केस बंद करवा दिया और वकार को किडनैप करवा लिया, क्योंकि वकार किसी भी हालत में खामोश होने को तैयार ही नहीं था। मज़हर पाशा के हुक्म पर वकार को गोली मार दी गई, जबकि उस लड़की अंजुम को हमने मज़हर पाशा के पास एक होटल तक पहुंचा दिया था। वो तकरीबन 26-25 दिन तक मज़हर पाशा और इसके लोगों को खुश करती रही, लेकिन वो लड़की हिम्मत हारने को तैयार नहीं थी। इन सब चीज़ों के बाद वो ना सिर्फ हमारे ही एरिया से भाग गई, बल्कि वो किसी गैंगस्टर की तलाश में निकल गई, क्योंकि वो पता चला चुकी थी कि कोई भी पुलिस वाला इस मामले में उसकी मदद नहीं करने वाला। लेकिन वो गैंगस्टर भी उस मामले में उसकी मदद नहीं कर रहा था। शायद वो गैंगस्टर उसे मिला ही नहीं। इसी दौरान वो लड़की एक बार फिर से हमारे हाथ लग गई और इस दफ़ा भी वो लड़की हिम्मत हारने को तैयार ना थी। इसके मुंह बंद ना करने पर हमने उसकी फहाश वीडियोस बनाकर उसके भाई बाप और ख़ानदान वालों के नंबरों पर सेंड कर दी और इस दफ़ा हम कामयाब हो गए थे। ड्रग्स की ओवरडोज देने की वजह से उस लड़की की हालत बहुत ख़राब हो चुकी थी। हमें डर था कि ये ना हो कि ये हमारे पास ही मारी जाए और हम किसी बड़ी मुसीबत में पड़ जाएं, इसीलिए हमने उसे छोड़ दिया, जबकि उस लड़की ने तीन दिन के बाद पानी में डूबकर खुदकुशी कर ली। हमें लगता था इसकी खुदकुशी के बाद ये केस ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ये केस ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि आप लोग हमें यहाँ उठा कर लाए। वो तफसील से बताते हुए उसे उन्हें देख रहा था, जबकि kaizan खामोशी से सुनता रहा। इन तीन सालों के दरमियान तकरीबन इकतीस लड़कियां थीं जो हमारे हाथ लगी थी, जो मज़हर पाशा के बहुत काम आई। बाकी जो भी थी वो पैसों का लेन देन करने के लिए मुंह बंद कर चुकी थी। इन इकतीस लड़कियों में से तकरीबन बाईस की मौत हो चुकी है, जबकि बाकी की चार पागल हो चुकी है और पांच खुद अपनी मर्ज़ी से अब ये काम कर रही है। वो सारी तफसील उसे बता चुके थे, जबकि उसने अपनी लोडेड गन उठाते हुए बिना सोचे समझे इन तीनों पर गोलियां चला दी थी।
लम्हों में ही वहाँ लाशों का ढेर लग चुका था, लेकिन उसे परवाह ना थी। इनकी लाशों को समंदर में फेंक दो, वो हुक्म देते हुए बाहर निकल गया। क्या मतलब? डब्लू के लिए कुछ भी नहीं? इतने शाही डिनर में से rafeel ने उसके जाने के बाद rasal की तरफ देखते हुए कहा, नहीं, वो इतने गंदे और जनानी लोगों का गोश्त नहीं खाता। हमारा बच्चा साफ सुथरा है और वैसे भी इन लोगों का गोश्त खिला के क्या उसके दांत तो साफ करेगा तू? rasal ने उसकी तरफ देखते हुए कहा था, जबकि वो नफ़ी में सर हिलाता फ़ौरन लाशों को ठिकाने लगाने का इंतज़ाम करने लगा। अरे बेबी, तुम तो जाग रही हो, मुझे लग रहा था तुम सो रही होगी। इसे कमरे के अंदर कदम रखा तो इसे जाए नमाज समेटते हुए देखा। जी मैं फजर पढ़ रही थी। आप कहाँ थे? मैं तकरीबन रात दस बजे जागी थी, लेकिन आपको नहीं देखा। कहाँ चले गए आप आप और क्या आप सारी रात घर वापस नहीं आए? वो परेशानी से उसे पूछने लगी थी, जबकि वो खामोशी से आकर बेड पर लेट गया था। आपके हाथ से दोबारा से खून निकला था क्या? वो इसके पास आते हुए पूछने लगी, जब इसे नफ़ी में सर हिलाया। तुम्हारे मरहम लगाने के बाद खून की ये मजाल जो यूं निकले। वो अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोला, तो फिर आपकी शर्ट पर इतना ज़्यादा खून क्यों लगाए? ये ये छींटे क्यों पड़े हैं आपकी शर्ट पर? वो उसकी शर्ट की तरफ इशारा करते बोली तो kaizan का ध्यान पहली दफ़ा अपने कपड़ों पर गया और उसकी सफ़ेद शर्ट सच में बहुत सारे नुक्तों से भरी हुई थी। अरे डार्लिंग, ये तो इन हराम खोरों का खून है, वो उठकर खड़े होते हुए कहने लगा। वो अपनी शर्ट से खून के छींटे साफ करने के बारे में सोच रहा था जब उसका ध्यान maram की तरफ गया जो बेयकीनी से उसे देख रही थी। आपने कत्ल किया है? वो पूछ रही थी और साथ ही कांप भी रही थी। हाँ मेरी जान, कुछ लोगों का यही अंजाम होता है। तुम परेशान मत हो, इधर आओ मेरे पास। इसे हाथ बढ़ाते हुए इसे थामना चाहा जब अगले ही लम्हे वो लड़खड़ा कर ज़मीन बोस हुई। maram, क्या हुआ है तुम्हें मेरी जान? वो परेशानी से उसके गाल थपथपाने लगा। वो लेकिन बेहोश हो चुकी थी। maram, maram उठो, क्या हुआ है तुम्हें? वो बेकरार सा उसका गाल थपथपा रहा था, लेकिन दूसरी तरफ कोई असर नहीं हुआ। इस दफ़ा वो सचमुच में परेशान होते हुए इसके नाजुक से वजूद को उठाकर ऊपर बेड पर रख चुका था। पहले इसकी कुर्बत पर परेशान होते हुए वो बेहोश हो गई थी और फिर डब्लू के पास आने पर वो बेहोश हो गई थी। लेकिन अब अब क्यों वो बेहोश हुई थी? अब क्या वजह थी? वो नाजुक दिल की थी, घबरा जाती थी, डरती बहुत थी, इतना तो वो समझ चुका था, लेकिन इस वक्त वो सिर्फ उसे एक नॉर्मल सी बात बता रहा था। इसका इस तरह से बेहोश होना उसे सचमुच परेशान कर गया था। इसकी आंख खुली तो इसके बिल्कुल साथ लेटा हुआ था वो। पहले तो हर चीज़ से अनजान आगे पीछे देख रही थी। जब उसे यूं ही खुद पर नज़र मरकूज़ करते देख इसने एक नज़र उसके चेहरे को देखकर निगाहें झुकाते हुए उठकर बैठने की कोशिश की। आराम से लेटी रहो बेबी, ड्रिप लगी हुई है तुम्हें। वो इसके हाथ की तरफ इशारा करते हुए बोला, जबकि वो खामोशी से उठकर बैठ गई। क्या हुआ था तुम्हें? यूं बेहोश क्यों हो गई थी? किस चीज़ की घबराहट हुई है तुम्हें? कौन सी चीज़ से खौफजदा हुई हो तुम? मुझे बताओ, क्या डब्लू ने मेरे पीछे तुम्हें डराया या वो मेरी इजाज़त के बिना यहाँ अंदर आया था? वो इसे सवाल करने लगा।
क्या आप प्लीज़ थोड़ी देर के लिए यहाँ से जा सकते हैं? वैसे फासला बनाते हुए हाथ जोड़ते हुए बोली, मैं क्यों जाऊँ यहाँ से? मेरे जाने से भला क्या होगा? वो परेशानी से पूछने लगा था और इसे खुद से दूर क्यों कर रही थी? समझ रहा हूँ तुम्हें डब्लू से डर लग रहा है ना, इसे तुम्हें डराया है। मेरे जाने पर मैंने खुद उसे पूछ लूँगा। तुम्हें डब्लू से डरने की ज़रूरत नहीं है, वो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाए। मुझे उस जानवर से नहीं डर लग रहा kaizan साहब, मुझे इस वक्त आपसे डर लग रहा है। खुदा के लिए प्लीज़ मुझे मुझे छोड़ दीजिए, प्लीज़ प्लीज़ मुझे थोड़ी देर के लिए अकेला छोड़ दें। वह हाथ जोड़ते हुए अब बाकायदा रोने लगी थी। क्या हुआ है तुम्हें maram, इस तरह से रिएक्ट क्यों कर रही हो? वैसे अपने करीब करते हुए पूछने लगा। उसे इसकी उल्टी सीधी हरकतों पर अब गुस्सा आ रहा था। वो होती कौन थी उसे खुद से दूर जाने को कहने वाली? अब उसे अपने पास रखने के लिए उसने क्या क्या जतन ना किए थे और वो इसे खुद से दूर कर रही थी। क्यों डर लग रहा है तुम्हें मुझसे? बताओ मेरी जान, क्यों डर लग रहा है? क्या हुआ है तुम्हें? किस चीज़ से खौफजदा हो मुझे बताओ। क्या ये शर्ट देखकर तुम्हें घबराहट हो रही है? ये मैं अभी उतार देता हूँ बेबी। वो जल्दी से शर्ट के बटन खोलने की बजाय तोड़ते हुए शर्ट को उतार कर दूर फेंक चुका था, जबकि वो इसे दूर होने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो इसे खुद से लगाते हुए अपने सीने में भीज चुका था। उसकी प्रॉब्लम को वो समझ नहीं पा रहा था, जबकि वो इसकी बाहों में बुरी तरह कांप रही थी। वो दोबारा सो चुकी थी, जबकि वो अब तक उसके साथ उसके कमरे में उसके बिल्कुल पास लेटा हुआ था। इसकी निगाहें उसके चेहरे को अपने हिसार में लिए हुए थी। जब वो गहरी नींद में उतर चुकी तो इसने नरमी से इसके लबों पर अपनी मोहब्बत भरी मेहर लगाई थी। इसके इतना खौफजदा हो जाने के पीछे की वजह वो अब तक जान नहीं पाया था। उसे सचमुच समझ ना आया था कि वो इतनी ज़्यादा क्यों डर गई थी। ना जाने क्या वजह थी जो वो इतनी खौफजदा हो गई थी। क्या वो इसकी शर्ट पर खून के धब्बे देखकर परेशान हो गई थी? मुमकिन था कि वो ये सब देखकर डर गई हो। यावर इन सब चीज़ों को यकीनन घर कभी घर तक नहीं लाया होगा, लेकिन फिर भी वो जानती थी इसके काम के बारे में। उसे पता था कि वो क्या करता है, तो फिर इस तरह से खौफजदा हो जाने के पीछे क्या वजह हो सकती है? वो इसके किसी भी काम से अनजान तो नहीं थी। वो जानती थी वो एक गैंगस्टर है और एक गैंगस्टर का काम किसी तरह किस तरह का हो सकता है ये समझना मुश्किल तो नहीं था। वो जानती थी कि वो कातिल है। इसके भाई ने कितनी दफ़ा उसके सामने उसे कातिल और सफ़ा कहा था, तो क्या वो समझ नहीं पाई थी इसके काम को, या फिर वो समझना ही नहीं चाहती थी, या वो ये सब कुछ कबूल ही नहीं कर पा रही थी। वो बुरी तरह से उलझा हुआ था। इसके लबों पर अपनी शिद्दत से भरपूर लम्स छोड़ता वो उठकर कमरे से बाहर निकल आया था। डॉक्टर ने कहा था कि उसका ख़ास ख्याल रखे और उसे फ्रेश फ्रूट दे। इसने अभी मुलाजिम से फ्रेश फ्रूट्स मंगवाए थे और अब किचन में आकर उनकी कटिंग करने का इरादा रखता था। इसने छुरी का इस्तेमाल कभी नहीं किया था, कभी ज़रूरत ही महसूस ना हुई थी। वो किचन का काम करने में कभी भी दिलचस्पी नहीं रखता था। अगर वो कभी कुछ बनाता भी था तो rasal और rafeel उसे सब कुछ काट कर दे देते थे। यही वजह थी कि वो छुरी उसके हाथ ही नहीं आ रही थी। छुरी एक तरफ रखते हुए वो फ्रूट्स की प्लेट उठाकर बाहर आ गया।
और वहीं साइड पर लगे दराज से उसने अलाशर निकाला था, जो इसने नए ऑर्डर्स पर तैयार करवाए थे। ये अभी इस्तेमाल शुदा ना थे। वो इन्हें अपनी बीवी के फ्रूट्स काटने के लिए इस्तेमाल कर सकता था। वो अपनी पसंद का अलाशर निकाल कर वहीं बाहर सोफे पर बैठ गया और महारत से फ्रूट्स काटने लगा। बाहर से आती अजीब सी आवाज़ से डिस्टर्ब होकर maram की आंख खुल गई थी और वो कुछ समझ पाती इससे पहले ही उसका दिमाग बाहर से आती आवाज़ में उलझा। वो उठकर अब, अब दुपट्टा सर पर रखती बाहर आई थी, जहां वो बैठा अपना काम कर रहा था। जिस अंदाज में वो फ्रूट्स काट रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे वो कोई गोश्त काट रहा हो। ये क्या कर रहे हैं आप? वो बहुत घबराई हुई लग रही थी। जान, ये फ्रूट्स काट रहा हूँ तुम्हारे लिए। डॉक्टर ने कहा है कि तुम्हारे लिए बहुत अच्छे हैं और ज़रूरी भी। तुम्हें अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, क्योंकि तुम्हें मेरा भी तो ख्याल रखना है ना। अब अगर तुम खुद बीमार रहोगी तो मेरा ख्याल कैसे रखोगी? वो प्लेट उसकी तरफ करते हुए बोला था, जबकि उसका अलाशर भी इस प्लेट वाले हाथ में ही था। आप इसे क्यों काट रहे थे? वो घबरा कर प्लेट पकड़ चुकी थी। यार, मुझे छुरी का यूज़ करना नहीं आता ना, मैं इसी से ही सब कुछ काटता हूँ। वो परसुकून सा बोला। सब कुछ? वो नहीं जानना चाहती थी, लेकिन फिर भी ज़बान फिसली। तुम जानती हो मेरे बारे में, तुम्हें सब कुछ पता है maram। मेरा काम तुम्हें हर चीज़ का अंदाज़ा है। तुम्हारे भाई ने बताया तो होगा तुम्हें कि मैं क्या करता हूँ। नहीं बताया क्या? वो सवाल कर रहा था, जबकि वो निगाहें झुका गई। मैं कातिल हूँ, लोगों को काटना मारना मेरा काम है। मैं ये सब किसी मजबूरी में नहीं, अपने शौक़ से करता हूँ। मज़ा आता है मुझे। यह अलाशर मैं लोगों को काटने के लिए इस्तेमाल करता हूँ। वो सुकून से बता रहा था, जबकि वो सुन रही थी बिना किसी तरह का कोई तासीर दिए। फ्रूट्स खाओ ना, ये तुम्हारे लिए अच्छे होंगे। वो फिर से उसे प्लेट की तरफ मुतवज्जा करते हुए बोला। जी मैं खा रही हूँ। वो उसे जवाब देती तेज़ी से हाथ चलाने लगी। ये मेरा काम है maram, और तुमने उसके साथ मुझे कबूल किया है और आगे भी तुम्हें इसके साथ ही मुझे कबूल करना है। एक गैंगस्टर की बीवी का यूं डर डर कर होश खोना मेरी शान के खिलाफ है। वो उसे समझा रहा था, यानी वो समझ चुका था कि वो इसके डर से बेहोश हुई थी। वो मैं यहाँ पास आओ मेरे। वो कुछ कह रही थी जब उसने उसे अपने साथ बैठने का हुक्म दिया। इसकी सांस अटकी थी, लेकिन मरती क्या ना करती, वो फ़ौरन अपनी जगह से उठकर उसके पास आ गई थी। इसने जिस जगह उसे बैठने के लिए कहा था वो वहाँ बैठ गई थी। वो इसके गिर्द हिसार बनाता उसे अपने मज़ीद करीब कर गया था। खाओ, ये सारा ख़त्म करो। वैसे तुम पाइनएप्पल इतने शौक़ से खाती हो, अंदाज़ा नहीं था मुझे। ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। वो मुस्कुराकर उसे अपनी पसंद नापसंद बता रहा था। मुझे भी नहीं पसंद, मैं कभी नहीं खाती। वो फिर से बोली तो अब की बार kaizan का बेसाख्ता कहका बुलंद हुआ और इसे यूं कहका लगा कर हंसते पहली बार देख रही थी। फिर भी खा रही हो मेरी जान, तुम कहीं ये मेरे डर से तो नहीं खा रही? मेरा बच्चा, खुद पर चीज़ जबर मत करो।
तुम्हारे मामले में मेरा दिल बहुत कमीना है, तुम बेकार में डर रही हो। मैं तुम्हें चाह कर भी को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, वो यकीन दिला रहा था, जबकि वो इसकी बाहों में कैद खामोशी से प्लेट वापस रखने लगी। तुम्हें पसंद नहीं, अलग बात है, लेकिन तुम्हारे शौहर ने बहुत मेहनत से ये काटा है। वो इसे देखते हुए बोला तो अगले ही लम्हे वो प्लेट वापस उठा चुकी थी। पसंद हो या ना हो बेबी, मैंने तुम्हारी खातिर काफ़ी मेहनत की है, तो तुम्हें ये खाना चाहिए। और वो अपने हाथ से उसे खिलाने लगा, जबकि वो खामोशी से खा रही थी बिना किसी तरह का कोई एतराज़ किए। गुड, वेरी गुड, अब तुम्हें थोड़ा सा खाना खाना है, इसके बाद मेडिसिन, ये तुम्हारे लिए बहुत ज़रूरी है और मैं चाहता हूँ कि तुम बिल्कुल भी बीमार मत हो। तुम्हारी बीमारी मैं अफोर्ड नहीं कर सकता। मेरी जान, खाना लगाऊँ? इसने मुलाजिम की तरफ देखते हुए कहा। मैं काफ़ी ज़्यादा खा चुकी हूँ, अब मज़ीद कुछ नहीं खा सकती। इसने फ्रूट्स की तरफ इशारा किया था जब उसने उसे घूर कर देखा। दोनों मिलकर खाना खाएंगे, इसने अपने लफ्ज़ों पर जोर देते हुए कहा तो वो बस हाँ में सर हिला गई। गुड, मुझे तुम्हारी यही बात तो अच्छी लगती है कि तुम मेरी हर बात को बहुत अच्छे तरीके से समझ जाती हो, इसे मुस्कुराते हुए कहा जब rasal और rafeel दोनों आगे पीछे वहाँ दाखिल हुए। अस्सलाम वालेकुम, ये तुम क्या कर रहे हो? rasal ने सलाम करते हुए उसके हाथ में मौजूद अलाशर को देख के पूछा था। मैं अपनी बीवी के लिए फ्रूट्स काट रहा था, वो सर के इशारे से सलाम का जवाब देते हुए बोला था। क्या तुम इसके साथ फ्रूट्स काट रहे थे? वो परेशानी से कहने लगा। हाँ, क्योंकि मेरे हाथ में छुरी नहीं आ रही थी और तुम लोग जानते हो छुरी से कुछ काटना मुझे आता नहीं है, सो मैंने उसी का इस्तेमाल कर लिया। वैसे भी ये यूज़ इट नहीं था। इसने अपनी बात मुकम्मल करते हुए वहीं साइड की दराज पर उसे रख दिया था, जबकि इन दोनों ने एक नज़र maram को देखा था जो काफ़ी ज़्यादा घबराई हुई लग रही थी। अब कैसी तबीयत है तुम्हारी और तुम बात बात पर बेहोश क्यों हो जाती हो? rafeel ने उसकी तरफ देखते हुए सवाल किया। डॉक्टर ने कहा है कि ये काफ़ी ज़्यादा डर जाती है, किसी चीज़ से घबरा जाती है, मुझे इसका ख्याल रखना होगा। खैर, इसका ख्याल तो मैं रख ही लूँगा, तुम लोगों को फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। जाओ तुम जाकर डब्लू को घुमा फिरा कर ले आओ, काफ़ी दिन से वो घर से बाहर नहीं निकला, काफ़ी बोर हो रहा है। तुम ऐसा करो कि एक घंटा उसे जंगल की तरफ से घुमा कर ले आओ। इसे rafeel को हुक्म दिया, जिस पर इसने फ़ौरन ही सर हिलाया, क्योंकि वो और किसी चीज़ में मज़ा आता हो या ना आता हो, लेकिन उसे घुमाने के लिए लेकर जाने में उसे बहुत मज़ा आता था, क्योंकि डब्लू का अलग ही स्वैग था। जंगली जानवर इनके पास नहीं भटकते थे, क्योंकि इतना खतरनाक चीता किसी को भी डरा सकता था। और जब वो घूमने फिरने जाता था तब किसी तरह की कोई मस्ती मजाक नहीं करता था। वो अपनी वॉक करके वापस आ जाता था और इसे भी कोई परेशानी नहीं होती थी। मुझे कुछ ज़रूरी काम है, मैं बाहर जा रहा हूँ, तुम तब तक आराम कर लो, मुझे आने में थोड़ा वक्त लग जाएगा। ए, और मेडिसिन में एक नींद की भी गोली है। डॉक्टर के मुताबिक तुम्हारे यहाँ और पाकिस्तान की टाइमिंग में थोड़ा बहुत चेंज हुआ है, जिसकी वजह से तुम्हारी नींद कब वक्त भी मुतासिर हो गया है। तुम यहाँ ठीक से नींद पूरी नहीं कर पा रही हो, टाइमिंग डिस्टर्ब हो रही है तुम्हारी, इसीलिए तुम्हारी नींद को बराबर करने के लिए एक मेडिसिन है जो तुम्हें टाइम टू टाइम लेनी है। ये गोली खाने के बाद तुम्हें नींद आ जाएगी और तुम आराम करो। यकीनन जब तुम जागोगी तब काफ़ी बेहतर महसूस करोगी। वो सारी दवाइयाँ उसे खिलाते हुए बता रहा था, जबकि वो फ़ौरन ही उसकी बात पर अमल करते हुए गोली अपने मुंह में ले चुकी थी। तुम बहुत समझदार हो, मेरी सारी बातें आसानी से समझ जाती हो। तो मैं एक और बात समझा रहा हूँ, मुझे यकीन है ये बात भी तुम समझ जाओगी। kaizan काज़मी, इस नाम से यहाँ के लोग कांपते हैं क्योंकि मैं अच्छा इंसान नहीं हूँ और मैं कभी अच्छा इंसान बन भी नहीं सकता। मैं जैसा हूँ तुम्हें वैसे ही के साथ ही गुजारा करना है, मैं कभी बदलूंगा नहीं। मैं जानता हूँ कि मेरे काम को लेकर तुम बहुत परेशान हो। मैं कोशिश करूँगा मैं अपना कोई भी काम तुम्हारे सामने ना करूँ, लेकिन तुम्हें भी कोशिश करनी है एडजस्ट करने की। ये बहुत मुश्किल है जानता हूँ मैं, लेकिन तुम्हें गुजारा तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि जब तुमने मुझे कबूल किया था ना, तब मैंने तुम्हें किसी तरह के धोखे में नहीं रखा था। मैं जो हूँ तुम्हारे सामने हूँ, मैंने सच बयान करके ही तुमसे निकाह किया था, इसीलिए अब ये डरना घबराना सब फजूल है। kaizan काज़मी ने तुम्हें किसी तरह के धोखे में नहीं रखा, ये बात याद रखना। kaizan काज़मी ने कभी किसी के साथ धोखा नहीं किया। तुम तो इस दिल की धड़कन हो, kaizan काज़मी के लिए उसके जीने की वजह हो। वो तुम्हें कभी धोखा नहीं देगा और वो तुम्हें कभी खुद को कोई धोखा देने भी नहीं देगा। मेरे साथ होशियारी करने की कोशिश भी मत करना, मैं बहुत ज़्यादा ख़तरनाक इंसान हूँ। अगर मैं अपने दिल की बात करूँ और तुम्हारे मामले में अपने जज्बात की बात करूँ ना, तो maram बेबी तुम्हारे लिए kaizan काज़मी 99% एक बहुत ही अच्छा इंसान है, एक हीरो है, लेकिन वो एक परसेंट तुम्हें बहुत नुकसान में मुब्तला कर सकता है, बहुत ज़्यादा। मैं तुम्हारे लिए विलन नहीं बनना चाहता, कभी भी नहीं। तो बेहतर होगा अपनी सारी होशियारियाँ और चालाकियाँ इस कमरे से बाहर तक ही रख दो। इस कमरे के अंदर सच्चे जज्बात और सच्चे एहसासात होंगे। आई मेरी बात समझ में? वो इसका चेहरा अपने हाथों में थामते हुए बोला। तो maram ने फ़ौरन हाँ में सर हिलाया था, जबकि उसने मुस्कुराते हुए इसके लबों को चुमा और कमरे से बाहर निकल गया। वो कितनी ही देर वहीं खड़ी कांपती रही थी। सिर्फ एक इसके एक बार इस अंदाज में डर कर बेहोश होने पर वो अपना आप इस पर जाहिर कर गया था। वो साफ अल्फाज में कह चुका था कि वो ना तो कभी बदला है और ना ही आगे कभी बदलने वाला है। जो है जैसा है maram को ऐसे ही कबूल करना होगा। वो इसे साफ अल्फाज में बता चुका था कि वो एक कातिल है, एक गैंगस्टर है, जो फ्यूचर में भी वो ऐसा ही रहने वाला था, तो इसे हर हालत में उसके साथ एडजस्ट करना होगा। वो इसे धोखा नहीं दे सकती थी और इसकी किसी चीज़ से अनजान नहीं था। बस इसे माफ़ कर रहा था, उसे मौका दे रहा था। इसकी एक गलती उसे मौत की गहराई गहरी खाई में उतार सकती थी। वो जानता था कि वो अपने भाई के साथ मिलकर उसके खिलाफ क्या काम कर रही है। वो एक एक चीज़ से वाकिफ़ था। फिर भी वो ज़िंदा थी तो सिर्फ और सिर्फ इस वजह से क्योंकि वो इसे ज़िंदा छोड़ रहा था, वरना उसे ख़त्म करना भी उसके लिए मुश्किल नहीं था। वो इतना तो समझ ही चुका था कि उसे अपनी जान कितनी प्यारी है।
क्या इन लोगों को सिर्फ मारना ही हमारा मकसद था? मेरा मतलब है इनसे तो हमने बहुत कुछ पूछना ही था। rafeel चेहरे पर मास्क लगाए kaizan के पीछे चलता हुआ पूछ रहा था। वो आज एक बहुत बड़े होटल में आए हुए थे। वहाँ मीटिंग्स रूम में लगे सीसीटीवी कैमरे को तबाह करके वो मिनटों में ही वहाँ मौजूद तकरीबन तीन लोगों को काम तमाम कर चुके थे। हाँ, इन लोगों को ख़त्म करना ही हमारा मकसद है। हमें उनसे कुछ भी नहीं जानना था। जो इन्फॉर्मेशन हमें मज़हर पाशा के बारे में चाहिए थी वो हमें मिल चुकी है और यहाँ तो हम सिर्फ इन आठ लोगों को ख़त्म करने आए थे जो इस वक्त यहाँ मिस्र में मौजूद थे। बाकी के लोगों को हमने सऊदीया जाकर ख़त्म करना है क्योंकि यहाँ पर इनके गैंग के सिर्फ आठ ही लोग थे जो बड़े पैमाने पर ये काम कर रहे थे। rasal ने उसे जवाब दिया था। मतलब अब kaizan सऊदीया जाएगा, लेकिन हमने तो पंद्रह दिन के बाद उसकी तुर्की की टिकट्स का इंतज़ाम करवाना था। वो कुछ कंफ्यूज होता गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर अंदर बैठा। हम लोग सऊदीया ही जाएंगे डफर, kaizan तुर्की जाएगा मज़हर पाशा और इसकी टीम के तीन लोगों के पास, जबकि चार आदमी सऊदीया में हैं जिनका काम हम दोनों ने तमाम करना है। बिल्कुल kaizan वाले अंदाज में rasal ने काफ़ी एक्साइटेड होते हुए कहा। क्या मतलब? अलाशर इस्तेमाल करके मैं पहले बता रहा हूँ, मैं इस टोके को बिल्कुल हाथ नहीं लगाने वाला। मैं इतना जालिम सफाक हरगिज़ नहीं हूँ। मैं बहुत नेक दिल फरिश्ता सिर्फ इंसान हूँ। वो गाड़ी रोकते हुए बोला, जबकि उसके अचानक गाड़ी रोकने पर kaizan ने उसे घूर कर देखा था, जबकि उसकी शर्ट पर लगे खून और गर्दन से बहते खून की लकीर से वो खौफजदा होकर उसने फ़ौरन ही गाड़ी वापस स्टार्ट कर दी। सॉरी, मैं वो बस ये बता रहा था कि मैं किसी भी कीमत पर इसके हथियार को इस्तेमाल नहीं करूँगा। इसे kaizan को घबराते हुए कहा था क्योंकि उसे इसकी सुर्ख आंखों से अब डर लगने लगा था। ये सारी बकवासियत तुम लोग बाद में कर लेना, पहले घर पहुंचो। मुझे maram के जागने से पहले घर जाना है और इसी के लिए कुछ हेल्दी खाने का इंतज़ाम करवाना है। वह मेरी बीवी बीमार है और तुम लोगों के अपने किस्से कहानियाँ ख़त्म ही नहीं हो रही। इसे काफ़ी गुस्से से उसे घूरते हुए कहा। सॉरी, मैं तो बस बता रहा था। खैर फिक्र मत करो, maram ठीक हो जाएगी, बस उसे सब कुछ कबूल करने में थोड़ा वक्त लग जाएगा और फिर जो इसके भाई ने उसे पट्टियाँ पढ़ाई है इनको जहन से निकालने में भी तो वक्त लगना है। लेकिन मुझे यकीन है कि ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, वक्त रहते वो नॉर्मल हो जाएगी। rasal ने उसे यकीन दिलाते हुए कहा था, जबकि वो जवाब में कुछ नहीं बोला। वो वापस आया तो maram अब भी सो रही थी, शायद दवाई असर कर रही थी उस पर। इसके करीब आते हुए उसने बहुत मोहब्बत से उसका माथा चूमा था, लेकिन फिर ख्याल आया कि उसके कपड़े आज भी कल की तरह काफ़ी ज़्यादा गंदे हो गए थे, इसीलिए पहले के maram जाग कर एक बार फिर से उसके कपड़ों से खौफजदा हो जाए, उसने चेंज करना बेहतर समझा था। फ्रेश होकर वो बाहर निकला तब वो अब तक सो रही थी। फिर ये सोच कर कि जब तक वो जागती है वो इसके लिए कुछ अच्छा बनवा लेगा, वो बाहर आ गया था। वो जब से यहाँ आई थी तब से उसने कुछ भी ठीक से नहीं खाया था। शायद उसे यहाँ के खाने पसंद ही नहीं आ रहे थे, बस ज़िंदा रहने के लिए कुछ ना कुछ खा रही थी। इस तरह से तो ज़िंदगी नहीं चल सकती थी। इसे इसकी पसंद के मुताबिक कुछ खाना खिलाना था जो इसे इतना अच्छा तो लगे कि वो पेट भर कर खाना खा सके। इसीलिए उसने आज एक आदमी को बुलाया हुआ था।
हाँ सुनो, तुम्हें मेरी बीवी के लिए कुछ अच्छा सा खाना बनाना है, कुछ पाकिस्तानी बनाओ जो इसे बहुत ज़्यादा पसंद आए। इसे आज ही एक मास्टर शेफ़ को अपने घर बुलवाया था। जी सर, मैं सारा पाकिस्तानी फूड बना लेता हूँ, आपको मुझसे कोई शिकायत नहीं होगी। आप बस मुझे ये बताएं कि आपकी मिसेस को क्या पसंद है और क्या नहीं, मैं उस हिसाब से मेन्यू देख लेता हूँ। ये मुझे नहीं पता, बस तुम कुछ भी अच्छा बनाओ जो कि पाकिस्तान के हर बंदे को पसंद हो। मेरी बीवी को यहाँ का कोई भी खाना पसंद नहीं आ रहा, वो ठीक से कुछ भी नहीं खा रही, तो अगर इसे तुम्हारा खाना पसंद आ गया तो तुम्हारी जॉब पक्की, तुम्हारी तुम्हें मुंह मांगी कीमत मिलेगी। बस मेरी बीवी कुछ ठीक से खा सके। वो इसे काम पर लगाता खुद बाहर निकल गया, जबकि वो आदमी उसके घर का एक एक कोना चेक कर रहा था। हर इंसान के हाथ में रिवॉल्वर थी, जबकि बाहर बंधा वो चीता भी उसे डराने की वजह बना था। लेकिन मुलाजिम ने कहा था कि उसके साहब इन सारी चीज़ों का शौक़ रखते हैं, इसीलिए वो खामोशी से सीधा अंदर आ गया। लेकिन यहाँ अंदर आने के बाद उसे एहसास हुआ था वो गलत जगह पर आ गया था। अब मरता क्या ना करता, वो किचन में आकर खाना बनाने लगा। सबसे ख़ास बात तो ये इसके लिए ये थी कि अगर यहाँ की मैडम को खाना पसंद आता है तो ये नौकरी उसकी पक्की हो जाएगी, और ये नौकरी मुंह मांगी कीमत पर मिलने वाली नौकरी थी जिसे वो अपने डर की वजह से खोना नहीं चाहता था। इसीलिए वो इस वक्त पाकिस्तान की सबसे फेमस और बेस्ट डिश बनाने की कोशिश कर रहा था, जो उसे यकीन था कि मैडम को बहुत पसंद आने वाली है। इसकी आंख खुली तो कमरे में इसके अलावा और कोई भी नहीं था। शायद वो फिर चला गया था अपने किसी काम के सिलसिले में, या फिर से शायद किसी को मौत के घाट उतारने के लिए। वो जितना उसके बारे में सोच रही थी उतना ही उसके अंदर खौफ पैदा हो रहा था। ये तो वो जानती थी कि वो कोई मामूली इंसान नहीं है, बल्कि एक कातिल है, एक सफाक इंसान जो कभी भी किसी का भी कत्ल कर सकता है। लेकिन वो यूं किसी का भी कत्ल करके उसके सामने ऐसी खून आलूद हालत में आएगा और वो इसके साथ नॉर्मल रहेगी तो ऐसा तो मुमकिन नहीं था। उसके साथ ज़िंदगी गुजारना उसके लिए आसान नहीं था, ये बहुत बड़ा टास्क था। जब इसके भाई ने उसे कहा था कि उसे उस घर के में रहकर उसके खिलाफ कोई सबूत ढूंढना होगा तो वो राज़ी हो गई थी, क्योंकि उसे शुरू में यही लगा था कि वो इसके खिलाफ सबूत ढूंढने में कामयाब हो जाएगी और उसे जेल हो जाएगी, और जब वो पाकिस्तान लौट कर आएगा तब तक एक अच्छा इंसान होगा और वो इंसान के लिए भी इतना ही अच्छा साबित होगा। उसे लगता था वो एक गलत भटके हुए शख्स को राह रास्त पर ले आएगी, लेकिन ये बहुत मुश्किल था। ये वो अजीब तरह का इंसान था। इसका गुस्सा, इसका जुनून इसे बहुत बुरी तरह से परेशान कर रहा था। इसकी आंखों की सुर्खी उसे डर लगने लगा था। कोई तब तक गलत नहीं होता जब तक इसके साथ कुछ गलत ना हुआ हो। तो क्या ऐसा मुमकिन था कि kaizan की ज़िंदगी में कुछ ऐसा हुआ हो जिससे ने उसे ये राह चुनने पर मजबूर कर दिया था? शायद नहीं, क्योंकि उसने कहा था कि कत्ल करना उसका शौक़ है, मजबूरी नहीं। वो ये सारे काम अपने शौक़ से करता है, लेकिन कोई शौक़ से किसी का कत्ल नहीं करता।
वो इसका शौहर था, इसके बारे में सब कुछ जानना इसका हक था और उसे गलत रास्ते से सही रास्ते पर लाना इसका फ़र्ज़ था और वो अपना फ़र्ज़ निभाएगी, वो पीछे नहीं हट सकती। अपनी ही सोचों में उलझी वो आकर खिड़की पर खड़ी हुई थी, जहाँ वो इसे नीचे लॉन में नजर आया। इसके पैरों के पास फुटबॉल पड़ा था जो इसने पूरी शिद्दत से पैर से किक करके आगे की तरफ फेंका था, जो अगले ही लम्हे डब्लू के पैरों के पास आया और डब्लू ने भी बिल्कुल उसी के अंदाज में उस फुटबॉल को किक किया था। वो काफ़ी देर तक इन लोगों के खेल कूद को देखती रही। वो दोनों ही इस खेल में माहिर लगते थे। वो दोनों एक दूसरे को हराने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन शायद डब्लू के लिए ये मुमकिन ना था वो इसे हरा सके। वो कितनी ही देर उसे देखती रही जब उसने नज़र उठाकर खिड़की की तरफ देखा। उसके देखने पर एक बार इसका दिल चाहा कि वो वहीं से खिड़की बंद करके अंदर हो जाए और इसकी नज़रों से छुप जाए, लेकिन इसने ऐसा नहीं किया था। वो मुस्कुरा कर उसे इशारा कर रहा था, जबकि डब्लू भी वहीं उसके पास आकर रुकता गोल गोल घूमने लगा था। इससे पहले कि वो नीचे आने का इशारा करता, वह हाथ हिलाती खिड़की से हट गई थी, जबकि वो एक बार फिर से अपने खेल में मसरूफ़ हो गया। सो, आपको नॉवल कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।